Hello friends, welcome to UPSC Wallah Hindi. सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। आई होप कि आप सभी की जो स्टडी है वह अच्छी चल रही होगी, एंड स्पेशली वो स्टूडेंट जो इस बार का यूपीएससी Prelims देने वाले हैं उन सभी की स्टडी तो कुछ ज्यादा ही अच्छी चल रही होगी। साथ ही साथ आप सभी के लिए जो वन शॉट वीडियोस दिए जा रहे हैं उन सभी वीडियोस आपको पीटी के पर्सपेक्टिव से दिए जा रहे हैं ताकि आप सभी की एक हेल्प हो सके, आपको एक ही Video में सारी जो चीजें हैं, पूरा जो कॉन्सेप्ट है वह क्लियर मिल सके। तो आपको करना क्या है कि वीडियोस को देखना है और उसके बाद आपको उसके शॉर्ट नोट्स बना लेने हैं और ये काफी आपको हेल्प करेंगे कि जब आप 28 मई का Prelims देने जाएंगे तो दो चार दिन पहले आपने रिवाइज कर लिया, क्योंकि आपने पहले समझ लिया होता है तो बहुत ज्यादा फिर लास्ट में वीडियोस देखने की जरूरत होती नहीं है। तो बच्चों अपनी जो तैयारी है वह बेहतर तरीके से जारी रखें, मॉक टेस्ट लगाते रहे, रिवीजन देते रहे, है ना, खुद को एक तरह से इवेल्युएट करते रहे, बहुत जरूरी है। एक तो कॉन्फिडेंस भी बहुत जरूरी है कि लास्ट टाइम आपको ये महसूस हो कि हाँ मैं क्रैक कर सकता हूँ यूपीएससी का एग्जाम, लेकिन उसके पीछे आपकी जो तैयारी है, कॉन्फिडेंस आपका वहीं से आएगा, कॉन्फिडेंस हवा में नहीं आएगा, है ना। तो ये आपके लिए, आप सभी बच्चों के लिए कोशिश है यूपीएससी वाला की तरफ से कि हम पीटी में किस तरीके से आपको यूपीएससी वाला दोनों ही चैनल पर फ्री जो मटेरियल है Prelims के लिए वह अवेलेबल कराएं ताकि आपके जो टॉपिक्स है वह क्लियर हो सके। तो आज की पॉलिटी के इसके पहले भी आप कई टॉपिक्स देख चुके हैं, जैसे कि हमने संविधान के इतिहास की बात की, हमने मौलिक अधिकार की बात की, डीपीएसपी की बात की, और आज हम बात करने वाले एक ऐसा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि आपके ना केवल पीटी बल्कि मेंस में भी स्पेशली मेंशन है। मेंस एग्जामिनेशन के लिए भी अलग से लिखा हुआ है, पंचायती व्यवस्थाएं, स्थानीय सरकार, local government अलग से मेंशन है, और आप देखेंगे कि हर साल यहां से क्वेश्चंस आते हैं। तो उन इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को बच्चों जो कि आपके लिए बहुत जरूरी है, आप उसको छोड़ नहीं सकते, ये गुनाह नहीं करना है हमें, तो वो सारी चीजें हम पहले कवर करेंगे, है ना। चलो तो हम बात करेंगे local government की, और बेसिकली इसमें हम देखेंगे बहुत सारे इसके अंदर जो है वह हम टॉपिक्स चर्चा करेंगे, लेकिन मुख्य रूप से तिहत्तर और जो चौहत्तरवां संविधान संशोधन था उस पर हम बात करेंगे, ठीक है, क्योंकि यही वो संविधान संशोधन था जिस वक्त स्थानीय सरकार मतलब स्थानीय सरकार मतलब गांव और नगरों में जो local government है, जो लोकल सेल्फ government है, उनको कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी का दर्जा एक तरीके से दिया गया, उनको स्टेटस दिया गया, है ना, उनको संवैधानिक दर्जा एक तरीके से दिया गया। तो यही संशोधन है, और इन संशोधन की है कुछ विशेषताएं, जैसे nagar palika कहाँ होगी, ग्राम panchayat कहाँ होगी, जिला परिषद क्या है, और बाकी जो बोर्ड बनेंगे वह क्या है, महानगर समिति क्या है, ये सारी चीजें, सारी विशेषताएं, राज्य निर्वाचन आयोग, राज्य वित्त आयोग, तो सारी विशेषताएं हमारी इसमें मोटा माटी कवर जो है वह हो जाती है। आखिर जरूरत क्या थी, जब हमारा देश आजाद हुआ था तब हमने तुरंत इसको संवैधानिक दर्जा क्यों नहीं दे दिया, एक एक बड़ा विषय है, है ना।
आओ महात्मा गांधी का एक कथन पढ़ते हैं। क्योंकि गांधी जी का जो विचार था कि अगर आपको मजबूत करना है विकेंद्रीकरण की स्थिति को, डिसेंट्रलाइज अगर आपको करना है एक लोकतंत्र में, लोगों की भागीदारी, लोगों की जो एक तरह से पार्टिसिपेशन है अगर उसको बढ़ाना है, तब आपको क्या करना होगा, जो पंचायतें हैं उसको ज्यादा अधिकार देना होगा। तो गांधी जी कहते हैं कि यदि हम पंचायती राज यानी सच्चे लोकतंत्र को के अपने सपने को साकार होते देखेंगे तो हम सबसे दीन और निम्नतम भारतीयों को भूमि के सबसे प्रभावशाली भारतीय के समान ही भारत के शासक के रूप में देखेंगे। इसका मतलब क्या है कि अगर यहाँ पर दीनहीन की बात हो रही है, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास हो सकता है इकोनॉमिकली बहुत वो पावरफुल ना हो, बहुत एजुकेटेड ना हो, है ना, बहुत ज्यादा उसका पॉलिटिकल कोई सपोर्ट सिस्टम एंड बाकी सारी चीजें ना हो, लेकिन उसके बाद भी वह पार्टिसिपेट कर सके इस लोकतंत्र में, और यही क्या है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण। ठीक है, तो देखो हमें बेसिकली देखना क्या क्या है इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स हम चर्चा करेंगे local government में, स्थानीय सरकार में। स्थानीय सरकार का मतलब क्या है, देखो जैसे कि हम देखते हैं कि भाई सेंट्रल लेवल पर है, केंद्र सरकार पर है, ठीक है। स्थानीय सरकार का पहले कुछ मतलब बता देती हूं, आखिर इसका मतलब है क्या। local government, स्थानीय सरकार, स्थानीय सरकार, स्थानीय स्वशासन, काफी सारे शब्द आप सभी सुनते हैं। देखो शुरुआत में क्या हुआ था बच्चों, अगर हम शुरुआती समय देखें तो जब हमारा देश आजाद हुआ था उस वक्त हमने क्या किया था कि दो स्तर पर हमने सरकारों की स्थापना की, ठीक है। तो हमारा फर्स्ट लेवल था सेंट्रल government, केंद्र सरकार, केंद्र सरकार, ठीक है। और दूसरा जो स्तर था वह था राज्य सरकार। दूसरा जो स्तर था वह क्या था, राज्य सरकार था। ये दोनों ही केवल स्तर हुआ करते थे। लेकिन ऐसा नहीं है कि शुरुआत से कहीं ग्राम सभा या फिर इस तरह की चीजें नहीं थी, लोकल बॉडीज थी, ऐसा नहीं है कि वो कार्य नहीं कर रही थी, कर रही थी, बट उन्हें संविधान में शक्तियां आधिकारिक रूप से सौंपी नहीं गई थी, है ना। तो यहां पर क्या है, एक तीसरा जो स्तर है ये आपका तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा फाइनली संविधान में जोड़ दिया गया, तिहत्तर और चौहत्तरवां संविधान संशोधन। और इससे एक तीसरा स्तर, इससे एक और जो सरकार का तीसरा स्तर है जिसको कि हम स्थानीय स्वशासन कहते हैं, जिसको कि हम स्थानीय स्वशासन कहते हैं, मतलब गांव के लेवल पर या नगर के लेवल पर अपने ही जो इश्यूज हैं उनको वहां ही सॉल्व कर ले। जब आपके यहाँ पानी की व्यवस्था नहीं है, आप सीधा योजना आयोग के पास जाएंगे, नीति आयोग के पास जाएंगे। अब जो योजना आयोग को नीति आयोग में बदल दिया गया, क्या करेंगे आप, है ना। तो यहां पर स्थानीय जो मुद्दे हैं उसको वही सॉल्व करने के लिए इस तरह की जो लोकल सेल्फ government है उसकी हमें जरूरत होती है। तो तीसरा स्तर स्थानीय स्वशासन, इसकी आज हम बात कर रहे हैं। समझ में आया? ठीक है, तो ये आपका अब देखो हमें पढ़ना क्या क्या है, तो स्थानीय सरकार, जब आप स्टैंडर्ड बुक्स पढ़ेंगे, ये मैं आपको सोर्स बता देती हूं बच्चों कि आपको मैं एनसीईआरटी का जो बेसिक्स है, ठीक है, जो कि आपके लिए जरूरी है, प्लस जो पीवाईक्यूज है, जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है यूपीएससी का, पीटी एंड मेंस बोथ, ठीक है, पीटी एंड मेंस बोथ बच्चों, एंड इसके साथ साथ नॉट केवल एनसीईआरटी बल्कि जो आपकी स्टैंडर्ड बुक है लाइक लक्ष्मीकांत, जो आपकी स्टैंडर्ड बुक है वहां से भी आपको सारे टॉपिक्स जो है वह कवर किए जा रहे हैं इस एक टॉपिक में। तो इसके अलावा अगर आप इस पंचायती राज की पूरी वीडियो को देख लेते हैं, शायद ही कोई ऐसा टॉपिक रहे। ये नहीं कहती मैं कि हंड्रेड परसेंट पढ़ा दिया, कुछ परसेंट की गुंजाइश हमेशा रह सकती है, क्योंकि एक बेहतर की गुंजाइश तो होती है ना। तो यहां पर क्या है कि सारे टॉपिक्स को मैक्सिमम कवर करा दिया, आपके पीटी मेंस दोनों कवर हो जाएंगे। अब देखो पंचायती राज में हमें पढ़ना क्या है, तो स्थानीय स्वशासन दोनों स्तर पर हो सकता है, गांव भी तो है स्थान में, है ना, स्थानीय स्तर पर गांव भी तो है और नगर भी है, शहर भी है। तो panchayat के लेवल पर, गांव के स्तर पर हमने पंचायतों की व्यवस्था कर ली, नगरों के स्तर पर हमने nagar palika, नगर निगम की व्यवस्था कर ली, इसी को हमने स्थानीय स्वशासन कह दिया। सो नेक्स्ट क्या है, पंचायतों में हम पढ़ेंगे कि आखिर इसका विकास कैसे हुआ, और इसका जो विकास का एक क्रम था उस क्रम में कुछ समितियां बनी, जैसे कि शुरुआत में बनी बलवंत राय मेहता समिति, फिर अशोक मेहता समिति आई, ठीक है, थुंगन समिति की रिपोर्ट आती है, गाडगिल समिति आती है, जेवीपी राव समिति आती है। तो ये सारी जो समितियां वे क्या क्या कह गई, मतलब उनकी सिफारिशें, उनकी अनुशंसाएं क्या थी जिससे इसका डेवलपमेंट हुआ, जिससे इसका विकास हुआ, कुछ चर्चा हम यहाँ पर ये कर लेंगे। देन सेकंड हम देखेंगे तिहत्तरवां संविधान संशोधन, ठीक है, तिहत्तरवां संविधान संशोधन जिससे पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में एक तरह से संवैधानिकता का जो दर्जा है वह दिया गया। इसमें कुछ विशेषताओं को भी शामिल किया गया, उन सभी विशेषताओं की भी बात करेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे कि इसका महत्व और विशेषताएं आखिर क्या है। ग्यारहवीं अनुसूची जो कि सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ी गई थी, ग्यारहवीं अनुसूची ये क्या है, ग्यारहवीं अनुसूची में ऐसे कौन से विषय लिखे गए हैं, ठीक है। 1996 का पेसा एक्ट क्या है, panchayat अगर हम एक्सटेंशन एक्ट की बात करें जिसे कि विस्तार अधिनियम भी कहा जाता है, 1990 यहां से भी यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा। अनुच्छेद 243 से लेकर 243 ओ तक, है ना, 243 से लेकर 243 ओ तक बच्चों बात की गई है पंचायती राज के अनुच्छेदों की और उसमें अलग अलग विषयों की बात है, इसको समझेंगे तो आर्टिकल, ग्यारहवीं अनुसूची, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट और समितियां, ये चार चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। लेकिन बाकी चीजों को एक समझने के लिए महत्व विशेषताओं की बात करें या पेसा एक्ट, ये भी काफी जरूरी है।
सेम बात हमें नगर निगम में करनी है, ठीक है, म्युनिसिपैलिटीज में करनी है कि इसका डेवलपमेंट, विकास कैसे होता है। 1992 में एक और अधिनियम आया था, एक और संविधान संशोधन अधिनियम आया था जो कि 74 था, चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है। इसकी क्या विशेषताएं हैं, इसके द्वारा बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई, वह क्या है, इसमें कौन-कौन से विषय शामिल हैं, और आर्टिकल 243 पी से लेकर 243 जेड जी जो आर्टिकल्स हैं उन आर्टिकल्स में क्या लिखा हुआ है, ठीक है, इन आर्टिकल्स में क्या लिखा हुआ है जो कि संविधान संशोधन के माध्यम से। तो यहां पर ये सारी चीजें हमें पढ़नी होती है लोकल सेल्फ government में, स्थानीय सरकार में। बहुत इंपॉर्टेंट है ये स्लाइड आपकी, सो प्लीज इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें। बेसिकली देखो, स्थानीय सरकार, स्थानीय सुशासन का मतलब आखिर है क्या? तो स्थानीय सुशासन मतलब ऐसे स्थानीय निकाय है ना जो कि स्थानीय मामलों का प्रबंधन करे। स्थानीय मामलों जैसे कि बिजली की समस्या है, पानी की समस्या है, ठीक है, साफ सफाई की व्यवस्था है, उस लेवल पर, स्थानीय लेवल पर बाजार हाट की क्या समस्या है, तो ये सारी समस्या ही तो होती है मोस्टली हमारे नगरों में या फिर गांव में। तो उन मामलों का जो प्रबंधन है, इन मामलों का प्रबंधन करने के लिए बहुत जरूरी होती है कि हमें स्थानीय लोगों जो वहां पर रह रहे हैं वही आपस में मिलजुल कर फैसले ले ले, है ना। तो यहाँ पर स्थानीय लोगों के द्वारा ही चुने हुए जो सदस्य हैं वो एक सरकार बनाते हैं। तो सरकार में ये local government भी आएंगे, सरकार में स्थानीय जो सरकारें हैं ना वो भी शामिल होती है। जब आप राज्य की बात करेंगे, सरकार की बात करेंगे, तब उसमें local government भी आती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, स्थानीय सुशासन में गांव और शहर दोनों सरकारें आएंगी, तभी तो हम panchayat और nagar palika दोनों की बात करते हैं। तो स्थानीय सरकार का मतलब 73 और 74 दोनों अमेंडमेंट की मुख्य मुख्य विशेषता है। क्लियर? यह सरकार का तीसरा स्तर है। हमने जस्ट अभी देखा कि आपका केंद्र सरकार है, राज्य सरकार है और फिर आपका लोकल सेल्फ government है, तीसरा स्तर है। स्थानीय सरकारें दो प्रकार की होंगी, एक तो ग्रामीण क्षेत्रों में panchayat और शहरी क्षेत्रों में nagar पालिकाएं, ठीक है। तो ये आपका स्थानीय सरकार का, देखो क्या होता है बच्चों की केवल समझाना समझाना जरूरी नहीं है। अगर मैंने आपको एक ही पैराग्राफ बता दिया, एक सेंटेंस बता दिया, तो आपके दिमाग में क्लियरिटी जो है वह हो गई कि अच्छा भाई स्थानीय सरकार का मतलब ये है। तो आपके पास कुछ दो तीन लाइन्स भी तो सटीक होनी चाहिए ना। कभी कभी क्या होता है कि हम चीजों को जान रहे होते हैं, चीजों को समझ रहे होते हैं, बट हम उसे ठीक तरीके से एक्सप्लेन नहीं कर पाते। उसके लिए जरूरत होती है हमें शब्दों की, और शब्द कैसे, आपके अपने शब्दों डेफिनेटली, बट आपकी जो किताबी भाषा है, ठीक है, एक जो बुक लैंग्वेज है उसमें लिखना भी तो जरूरी होता है। तो थोड़ा सा बुक लैंग्वेज की सरल भाषा में हम कुछ एक दो सेंटेंस जो है वे कर लेते हैं। तो देखो स्थानीय सरकार, local government, आप कुछ बातें बताती हूँ। देखो जानते हो शुरुआत कहां से होती है? ऐसा तो है नहीं कि जस्ट तिहत्तरवां और चौहत्तर जो संविधान संशोधन है वो हो गया और यहां से जो स्थानीय सरकार है ये इन्हें संविधान में शामिल कर लिया, इन्हें संविधान में शामिल कर लिया, ऐसा तो है नहीं बच्चों। इसके पहले भी कुछ ना कुछ रहा होगा। देखो बात कहां से शुरू होती है, अगर हम इसके इतिहास की बात करें, हम इसकी पृष्ठभूमि को देखें, तो प्राचीन काल में सभा समितियां आपने सुनी, ये इसी का रूप है। प्राचीन काल में जब हम सभा समितियों की बात करते हैं ना, तो यही सभा आगे जाकर पंचायतें बन गई। यही सभा जो है वह आगे जाकर इनको पंचायतें कहा जाने लगा, और इन पंचायतों ने कहीं-कहीं न्याय प्रशासन, कहीं-कहीं राजस्व, ठीक है, और बाकी जो मामले हैं ना उन सबको अपने हाथ में ले लिया और फैसले करने लगे। जब हमारा देश आजाद हुआ, अच्छा आजाद बाद में करते हैं, पहले हम एक बात ये देखते हैं कि अगर हम ब्रिटिश काल में देखें बच्चों, तो ब्रिटिश काल में आधुनिक काल कहते हैं ना, तो यहां पर ब्रिटिश काल में आखिर इसमें क्या चेंजेस आए। तो पहले लॉर्ड मेयो के द्वारा भी ऐसा कुछ एक छोटा सा कॉन्सेप्ट लाया गया था, बट लॉर्ड मेयो को हम स्थानीय स्वशासन का जनक नहीं कहते हैं, हम लॉर्ड रिपन को कहते हैं, ठीक है। तो यहां पर बच्चों जो लॉर्ड रिपन है ना, जानते हो उसने क्या किया था? इसने एक लोकल बोर्ड का गठन किया था जिसे कि मुकामी बोर्ड कहा गया। लोकल बोर्ड, मुकामी बोर्ड, मुकामी बोर्ड, स्थानीय स्तर पर एक तरीके से जो कुछ अधिकार है वह दिए गए थे ताकि लोकल जो मुद्दे हैं उसको सुलझाया जा सके, स्थानीय जो मुद्दे हैं उसको सुलझाया जा सके। तब इसलिए लॉर्ड रिपन को क्या कहा जाता है? फादर ऑफ लोकल गवर्नेंस, है ना, स्थानीय स्वशासन का जनक, स्थानीय स्वशासन का पिता, स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है किसको? लॉर्ड रिपन को। क्लियर? लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है। ये इसका थोड़ा सा इतिहास है। अब देखो आगे कुछ और बातें। अब हम थोड़ा सा देश को आजाद करें। अच्छा उसके पहले ये देख लो, 1919 का जो एक्ट आया था और 1935 का जो एक्ट आया था, है ना, भारत शासन अधिनियम जो थे, इन दोनों ही एक्ट में कुछ कुछ जो चर्चा है वह की गई थी। हाँ, स्पष्ट रूप से नहीं थी, बट कुछ चर्चा इसमें की गई थी कि अगर हमें स्थानीय स्तर पर सरकार की स्थापना करनी है तो उसको क्या-क्या अधिकार दिए जाने चाहिए। तो ये कुछ जो चर्चा है 1919 और 1935 में इसकी बात जो है वह की गई थी। क्लियर? अब देखो महात्मा गांधी जी की बात करें तो महात्मा गांधी के द्वारा यह कहा गया था, यहां से चर्चा को आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा सा इतिहास समझते हैं तभी तो जाके चीजों को कनेक्ट कर पाओगे। महात्मा गांधी ने कहा कि अगर आपको आर्थिक व राजनीतिक, आर्थिक व राजनीतिक विकेंद्रीकरण करना है, आर्थिक व राजनीतिक विकेंद्रीकरण करना है, तब आपको ये तभी पॉसिबल होगा जब आप ग्रामीण पंचायतों को अथॉरिटी दोगे, जब आप ग्रामीण जो पंचायतें हैं, ग्रामीण panchayat, इनको आप अधिकार दोगे, ठीक है। तो यहां पर ये महात्मा गांधी का कथन है। इन्होंने कहा कि अगर हम वास्तव में लोकतंत्र की एक स्थापना करना चाहते हैं, एक सच्चे लोकतंत्र की स्थापना करना चाहते हैं, तब बहुत जरूरी है कि स्थानीय स्तर पर जो व्यक्ति है, जिसके पास भले बाकी के पावर्स ना हो, लेकिन उसको स्थानीय स्तर के जो मुद्दे हैं उसमें भागीदारी, उसमें पार्टिसिपेशन का जो अधिकार है वह मिले, ठीक है। अब देखो डीपीएसपी का हम प्रावधान करते हैं कि जब हमारा संविधान आया, ठीक है, तो हमने अपने संविधान का जो डीपीएसपी हम पढ़ चुके हैं ना, directive principle of state policy, राज्य की नीति के निदेशक तत्व, एक पूरा वीडियो अवेलेबल है, प्लीज उसको देख लीजिएगा। तो डीपीएसपी में आर्टिकल 40, अनुच्छेद 40, इतनी हिंदी इंग्लिश को कोई इंग्लिश नहीं बोलेगा कि मैम आपने इंग्लिश लिख दिया। अरे भाई इतनी इंग्लिश आपके लिए कंपलसरी है, कंपलसरी इंग्लिश का पेपर है, है ना। इतनी इंग्लिश नहीं पढ़ोगे तो बहुत सारे ऐसे कंटेंट जो कि इंग्लिश में अवेलेबल है उससे आप दूर हो जाएंगे। थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करना, तो एक दो शब्द इंग्लिश नहीं माने जाएंगे, अभी बता देती हूँ। अच्छा आगे देखो, अच्छा कई बच्चे मैसेज करने भी लगते हैं कि मैम हिंदी की क्लास है, इंग्लिश मत लिखो। इतना इंग्लिश, इतना तो देखो आपको सीखना चाहिए कि मेन मेन जो टर्म्स है उसको इंग्लिश में सीखो, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है बच्चों कि डीपीएसपी में आर्टिकल 40 में क्या लिखा हुआ है कि पंचायतें जो है इनको अधिकार दिए जाए, है ना। और यहाँ पर ये जो पंचायतों की बात की गई, इसको गांधीवादी सिद्धांत भी कहा जाता है, ये भी हम पढ़ चुके हैं। तो आर्टिकल 40 में इसको शामिल किया। अब एक और मुद्दा बच्चों कि जब हमारा संविधान लागू हुआ, एक प्रश्न, बेसिकली प्रश्न होगा ये कि जब संविधान लागू हुआ तब हमने तभी पंचायतों को या स्थानीय सरकार लिख देते हैं, ज्यादा सही होगा, तभी हमने जो स्थानीय सरकार है इसको संविधान में क्यों नहीं लिख दिया, है ना। इसको हमने डीपीएसपी में बस एक जगह शामिल किया, इसको हमने संवैधानिक दर्जा और शक्तियां क्यों प्रदान नहीं की, एक ये प्रश्न चिन्ह लगता है। तो इसके बारे में जवाहरलाल नेहरू और अंबेडकर के कुछ कथन है जो कि इस बात को, इस बात की तरफ इशारा करते हैं कि जब हमारा देश आजाद हुआ था तो उस वक्त ऑलरेडी देखो धर्म के आधार पर देश का विभाजन हो गया, और ऐसे में देश में जब एक तरह से हम ये कहें कि केंद्रीय जो सत्ता है वह नहीं है, और ऑलरेडी जो है हमें एकता और अखंडता है, हम उसकी चुनौती से जूझ रहे हैं, और ऐसे में हम बहुत ज्यादा स्थानीयता की बात कर दें अंबेडकर कहते हैं कि जो गांव है जिसमें जो कि फूट का शिकार है, जाति पाति में बटा हुआ है, अगर हम उसके उसको बेस बनाकर हमने लोकतंत्र का प्रथम स्तर का दर्जा दे दिया, तब तो चीजें, अगर बेस ही गलत है, सोचो बेस ही गलत है, आपके सोर्स ही गलत है, तब सिलेक्शन कैसे होगा। ठीक वही बात थी कि अगर उन्होंने, अगर हमने गांव को पहले ही संवैधानिक दे दिया तो उनकी हो सकता है कि जाति पंचायतें चलती हो, कि जाति के आधार पर एक को ज्यादा सजा दे दी, एक तो एक को कम सजा दे दी, तब हम चीजों को कैसे ऑर्गेनाइज करते। तो जरूरत नहीं थी उस वक्त, क्योंकि पहले हमें अपनी व्यवस्थाओं को सुधारना था, पहले हमें अपनी सामाजिक व्यवस्थाओं को सुधारना था, तब तो आगे जाकर आपको सोचो कि किसी अयोग्य से आप निर्णय करवाओगे तब वह कैसा निर्णय करेगा। किसी अयोग्य व्यक्ति से आप निर्णय करवाओ या उसको ऐसी पोजीशन पर बिठा दो कि वो खुद निर्णय लेने में सक्षम नहीं, वो तो सारे संगठन को बर्बाद कर देगा। ठीक वैसी ही स्थिति थी कि ऑलरेडी हमारे जो गांव है वह फूट के शिकार थे और भी कई तरीके की प्रॉब्लम्स थी, तो ऐसे में पूरा जो देश एक तरीके से सब स्थानीय था और उनको दर्जा दिए जाने के कारण बर्बाद हो जाता। तो इसलिए जरूरत नहीं थी और इसलिए हमने उस वक्त आर्टिकल 40 में चुपचाप से लिख दिया कि ठीक है भाई, जब राज्य सक्षम होगा और ऐसा लगेगा कि अब हमें स्थानीय स्तर पर ज्यादा अथॉरिटी देने की जरूरत है तो फिर हम डेफिनेटली दे देंगे, और वही काम किया सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर अमेंडमेंट ने, ठीक है। तो इस वजह से, इस वजह से हमने, क्योंकि तब उस वक्त हमारी जो स्थानीय सरकारें थी अयोग्य थी, एक ही शब्द में, ठीक है। चलो, तो ये कुछ, ये इतिहास समझ में आया है ना। तीसरा स्तर स्थानीय स्वशासन। आओ अब यही जो पृष्ठभूमि है कुछ शब्दों में बताती हूं। गांधी जी कहते हैं कि सच्चा लोकतंत्र जो है वह केंद्र में बैठकर राज्य चलाने से नहीं होगा। देखो बेसिकली आपको पता है बच्चों, योजना आयोग पर जो सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा था, जो प्लानिंग कमीशन था, योजना आयोग को, ठीक है, आपको पता है कि अब नीति आयोग से रिप्लेस कर दिया गया है। तो योजना आयोग की एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो समझ में आने लगी थी वह ये थी कि सारे फैसले अगर दिल्ली में बैठकर एक बंद कमरे में, एक एसी कमरे में लिए जा रहे हैं, विभाग मंत्रालयों में अगर फैसले लिए जा रहे हैं, आपको ग्राउंड लेवल पर जानकारी ही नहीं है कि वास्तव में उस जगह की समस्या क्या है। वहां पर बिजली की समस्या थी, आपने पानी उपलब्ध करा दिया, वहां पर खाने की समस्या थी, आप शिक्षा की बात कर रहे हैं। तो पहले आपको किस चीज को सॉल्व करना चाहिए, तब तो जरूरत है ना कि आप वहां के लोगों को भी शामिल करो, यही तो आवश्यकता है, यही आवश्यकता है स्थानीय स्वशासन की, है ना। तो यहां पर क्या कहा गांधी जी के द्वारा, ये कहा गया कि सच्चा लोकतंत्र वही है जब केंद्र में बैठकर जो है वह फैसले ना लिए जाए, बल्कि गांव के प्रत्येक व्यक्ति के एक सहयोग हो और भागीदारी और पार्टिसिपेशन की जो बात है वह गांधी जी करते हैं। भारत में पंचायती राज का गठन और उसकी अवधारणा महात्मा गांधी जी के दर्शन पर आधारित है और हमारे संविधान में यह दर्शन कहाँ छलकता है, डीपीएसपी में आर्टिकल फोर्टी, चालीस, अनुच्छेद चालीस, है ना, क्लियर है।
अच्छा ये देखो लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, इसका एक अर्थ देखो, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के रूप में ही हमने स्थानीय जो सुशासन है उसको संवैधानिक दर्जा दिया। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मतलब है शासन सत्ता को एक स्थान पर केंद्रित करने के बजाय उसे स्थानीय स्तरों पर विभाजित कर दिया जाए, कि केवल एक पॉइंट नहीं है कि मान लीजिए ये केंद्र सरकार है तो अब केंद्र सरकार ही बैठी है जो कि एमपी के किसी एक गांव के लिए, एमपी के किसी एक गांव के लिए, मान लीजिए फुलेरा ग्राम panchayat, आपने अगर panchayat वेब सीरीज देखी हो, मान लीजिए उस ग्राम panchayat के लिए नीति बना रही, उसको पता ही नहीं है गांव के बारे में, तब क्या होगा? तो इसलिए बच्चों गांव के जो लोग हैं ना, ये मिलकर अपने यहाँ कर ले, और ना केवल एक केंद्र पूरे देश के लिए, कितने हैं हमारे यहाँ गांव, अगर हमारे यहाँ कई, कहते हैं भारत गांव का देश है ना, अगर आपको भारत को जो है वह दो लाइन ऐसी बोलनी हो जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो भारत के बारे में, तब आप दो लाइन के जानते हैं क्या बोलेंगे, एक तो कृषि प्रधान देश है और दूसरा गांव का देश है। सो यहाँ पर वैसे भी ये दोनों चीजें जुड़ी हुई हैं कि अगर हमारे यहाँ कई लाख गांव हैं तो ऐसे में वहां पर हमें स्थानीय सरकारों में विकेंद्र डिसेंट्रलाइजेशन जो है वह चीजों का कर देना चाहिए, ना कि एक ही जगह से फैसले लेने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर एक जगह पर केंद्रित ना करके स्थानीय स्तरों पर उसको विभाजित किया ताकि आम आदमी की जो सत्ता में भागीदारी वह सुनिश्चित हो। और जब लोकतंत्र का मतलब ही भागीदारी है, लोकतंत्र का मतलब क्या है कि जो शासन है, जो शासन कर रहा है, जो सरकार है, वह लोगों के द्वारा चुनी हुई हो, तब ऐसे में स्थानीय स्तर पर क्यों नहीं, है ना। तो यहाँ पर पार्टिसिपेशन आम आदमी का भी हो सके, वह अपने हितों और आवश्यकताओं के अनुरूप ही वहां का जो शासन है, संचालन, उसमें योगदान कर सके, यही क्या है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण है, ठीक है। आओ एक क्वेश्चन दिखाती हूँ। देखो क्वेश्चन आप खुद देखो, आ, ये यूपीएससी का 2017 में पीटी में पूछा गया क्वेश्चन है बच्चों। क्वेश्चन में है, एक अभ्यास के रूप में स्थानीय स्वशासन को सबसे अच्छी तरह से समझाया जा सकता है। एक लाइन का क्वेश्चन था। कैसे आप एक लाइन में समझाओगे? मैं क्यों आखिर आपसे कहती हूँ टर्म्स पकड़ो, वर्ड्स पकड़ो, क्यों कहती हूँ? उसके पीछे रीजन है कि क्वेश्चन जो है वह जस्ट वैसे ही पूछे कि संघवाद का मतलब क्या है, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का मतलब क्या है, है ना। तो क्वेश्चन क्या पूछा 17 में कि अगर आपसे ये कहा जाए कि एक शब्द में बताओ कि स्थानीय स्वशासन का मतलब आखिर है क्या, स्थानीय स्वशासन को कैसे आप समझाओगे, एक वर्ड उसके लिए क्या है। सो संघवाद आएगा क्या इसके लिए? नहीं। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण एग्जैक्टली है ना, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण ये इसका मतलब होगा। ये 17 में पूछा गया क्वेश्चन था, अभी हमने टॉपिक को ठीक से शुरू भी नहीं किया और जो क्वेश्चन है वह हमारा यहीं से सॉल्व हो गया, ठीक है। चलो आओ एक क्वेश्चन और देखते हैं। panchayati raj व्यवस्था का मूल उद्देश्य, आप पढ़ोगे आर्टिकल और क्वेश्चन पूछा जाएगा उसकी आत्मा से कि उसका उद्देश्य क्या है, उसका महत्व क्या है, वर्तमान में उसकी कमियां क्या है, तब आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, देख लो। तो सीधा सीधा नहीं पढ़ना है, पहले हमें बेस भी बनाना है कि आखिर पंचायती स्थानीय सुशासन जो अब तक मैं बता रही थी वो बेस ही था बच्चों, कि आप आर्टिकल पढ़ो वो तो आप भी याद कर लोगे, आर्टिकल सारे मैं क्लास में थोड़ी याद कराऊंगी।
ग्यारहवीं बारहवीं अनुसूची वो तो आप भी याद कर लोगे, मैं थोड़ी ना क्लास में आपको याद करा रही हूँ। हाँ एक बार बता दूंगी कि आप इसको ऐसे ऐसे करके कर सकते हो, फाइनली इन द लास्ट करना तो आपको ही है, है ना। सेल्फ स्टडी की जगह कोई नहीं ले सकता है, तो हमेशा सेल्फ स्टडी में वही आवर्स काउंट करो जो कि आपके क्लास के बाद के हो, ना कि आपने दस घंटे कोई वीडियोस देखी, सारा सर के ऊपर से चला गया, आपने उसको स्टडी के आवर्स में काउंट कर लिया। तो यहाँ पर पंचायती राज व्यवस्था का मूल उद्देश्य क्या है, कैसे ये सुनिश्चित हो, चार बातें दे दी। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण, लो फिर से वही शब्द है, क्यों आखिर पीवाईक्यूज इंपॉर्टेंट है। लोकतांत्रिक विकेंद्रीय ये पंद्रह में पूछा, फिर से सेवनटीन में पूछ लिया, केवल इसी के बेस। तो हमेशा ना केवल क्वेश्चंस बल्कि उसमें क्या क्या ऑप्शंस दिए उसको भी पढ़ो, ठीक है। चलो आप इसको आगे सॉल्व करेंगे, छोड़ देते हैं इसको अभी। कुछ बातें तो हमारी पृष्ठभूमि की बात हो गई। लॉर्ड रिपन को स्थानीय सुशासन का जनक कहा जाता है, ठीक है। और 1882 में उन्होंने स्थानीय सुशासन के लिए एक प्रस्ताव दिया था, मुकामी बोर्ड, लोकल बोर्ड की बात जो है वह की गई थी। 1919 के शासन अधिनियम की अगर हम बात करें तो उसमें दोहरे शासन की व्यवस्था की गई थी और दोहरे शासन स्थानीय सुशासन को हस्तांतरित विषयों की सूची में जो है वह रखा गया था, ठीक है। स्वतंत्रता के बाद क्या हुआ, 1957 में योजना आयोग बना, जो कि अब नीति आयोग है। योजना आयोग के द्वारा लाया गया था सामुदायिक विकास कार्यक्रम 1952 और बेसिकली बच्चों ये फेल हो गया था, ठीक है। और इसके बाद देखो एक और कार्यक्रम आया, राष्ट्रीय विस्तार सेवा कार्यक्रम 19, योजना आयोग ने योजना आयोग ने क्या किया, दो कार्यक्रम लेके आता है, लेकिन वही दोनों कार्यक्रम जो है फेल हो जाते हैं। तो अब आती है एक पहली समिति जिसका कि नाम था बलवंत राय मेहता समिति, और उसका मेन काम ही यही था बलवंत राय मेहता समिति का कि आप सामुदायिक विकास कार्यक्रम और जो राष्ट्रीय विस्तार सेवा थी आखिर ये असफल क्यों हो गए, आप उसके लिए रिपोर्ट तैयार करो, ठीक है। तो मेन इसका यही था। और याद रखना कि बलवंत राय मेहता समिति ने जब अपनी रिपोर्ट सौंपी तो उसमें यह कहा कि पंचायतों जो है एटलीस्ट तीन स्तर पर होनी चाहिए, गांव स्तर पर ग्राम panchayat हो, मध्यवर्ती स्तर पर तालुका या जनपद panchayat हो तालुका स्तर पर, और फिर सबसे ऊपर जो शीर्ष लेवल पर हो वह जिला panchayat हो, ठीक है। तो यहाँ पर यह बात जो है वह कही गई। तो बलवंत राय मेहता की सिफारिशों को एक तरीके से 1958 में राष्ट्रीय विकास परिषद, जो कि जो हमारे पहले आप देखते हैं कि जो पंचवर्षीय योजनाएं बनती तो उन्हें फाइनली अनुमोदन यही करता था राष्ट्रीय विकास परिषद। तो राष्ट्रीय विकास परिषद ने क्या किया कि जो बलवंत राय मेहता की कुछ समिति थी उसको स्वीकार किया और 2 अक्टूबर 1959 को, देखो 2 अक्टूबर, अगर हम ये कहें कि आखिर देश का ऐसा पहला कौन सा राज्य था, ऐसा पहला कौन सा गांव था जहां पर पंचायतों की बात ऑफिशियली की गई, तो राजस्थान के नागौर जिले में। राज उस वक्त प्रधानमंत्री थे जवाहरलाल नेहरू, उन्होंने उद्घाटन किया पहली त्रिस्तरीय panchayat का, कहां पर बच्चों, राजस्थान के नागौर जिले में, ठीक है। अब देखो 1993 आ गया और तब 73 और 74 संविधान संशोधन जो है वह हो गए और इसके माध्यम से संवैधानिक जो दर्जा है वह दिया गया। पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक जो दर्जा है वह दिया गया 1993, 73, 74, ठीक है, क्लियर है। चलो, तो ये कुछ ऐसी पृष्ठभूमि थी। अब देखो आगे विकास और समितियों में बलवंत राय मेहता समिति की तो बात हो गई, आगे जाके कुछ और बातें हम करेंगे, ठीक है। सेवेंटी थर्ड महत्व विशेषताएं, ग्यारहवीं अनुसूची, 96 का पेसा अधिनियम और 43 से 43 ओ तक के आर्टिकल्स। सो देखो पहले हम कुछ बातों को लिख लेते हैं, ठीक है, कुछ थोड़े से जो शॉर्ट नोट्स है वह बना लेते हैं ताकि आप इजीली जो है वह चीजों को समझ पाए। तो हम पढ़ते हैं बच्चों सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर अधिनियम, फिर इन्हें विस्तार से भी मैंने आपको दिया हुआ है इस फाइल में, तो जब आप सभी को पीडीएफ अवेलेबल होगी पीडब्ल्यू के एप्लीकेशन पर, देन आप इसको रीडिंग कीजिएगा। तिहत्तरवा और चौहत्तर, सेवेंटी थ्री और सेवेंटी फोर संविधान संशोधन, संविधान संशोधन अधिनियम, ठीक है। चलो थोड़ा सा टेबल फॉर्म में लिखते हैं। तो जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट एक्ट था, सबसे पहले तो ये देखो कि ये जुड़ा हुआ था गांव के प्रशासन से, यानी ग्रामीण स्थानीय स्वशासन से, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन, ठीक है। गांव के स्तर पर जिस तरीके का स्वशासन होगा local government में, वो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट के द्वारा जुड़ा। और सेवेंटी फोर में एक शब्द लिखा हुआ था nagar palika, ठीक है, और ये संबंधित था आपका शहरी स्थानीय स्वशासन से, शहरी स्थानीय स्वशासन, ठीक है, इससे जुड़ा हुआ था। अब देखो कुछ और इंपॉर्टेंट प्रावधान कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन, इसके द्वारा संविधान में भाग नौ का जोड़ा गया, भाग नौ जोड़ा गया बेसिकली, ठीक है, नौ ऐसे भी याद रख सकते हैं। और सेवेंटी फोर जो है संविधान में भाग ए जोड़ा गया, ऐसे भी याद रख सकते हो क्योंकि दोनों तरीके से आपको लिखा मिल सकता है, ठीक है। तो यहां पर देखो कि ग्रामीण स्थानीय जो सुशासन है इसके अंतर्गत जो ग्यारहवीं अनुसूची शामिल की गई संविधान में, भाग कौन सा जोड़ा गया, भाग नौ। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि भाग ग्यारह जोड़ा गया और नौवीं अनुसूची जस्ट अपोजिट कर दिया। तो कभी-कभी ये हो जाता है कि ये, ये ऐसी गलती आई कि हमने ध्यान नहीं दिया, हमने ग्यारह और नौ जोड़ा और हमने टिक करके आ गए, ये देखा ही नहीं कि कहां पे भाग लिखा था कहां पर अनुच्छेद लिखा था। तो इसके द्वारा क्या किया गया था, संविधान में भाग नौ जोड़ा था तिहत्तरवां संविधान संशोधन के द्वारा, जिसमें कि ग्रामीण स्थानीय सुशासन लिखा हुआ था, और ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। और ग्यारहवीं अनुसूची में अट्ठाईस, ट्वेंटी एट, अट्ठाईस ऐसे विषयों को शामिल किया गया था जिन पर कि ग्राम पंचायतों को अधिकार दिया जाएगा। अट्ठाईस विषयों को शामिल, इसमें जो विषय लिख दिए गए ना बच्चों, ये सारे विषय वो है जिसमें कि ग्रामीण स्तर पर जो सरकार होगी वो डिसीजन ले पाएगी। क्लियर? अब देखो शहरी स्थानीय सुशासन की जब हम बात करें तो इसमें जोड़ा गया था बारहवीं अनुसूची, कंपैरेटिवली हमेशा याद रखो, बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और इसमें जब हम आर्टिकल्स की बात करेंगे, आर्टिकल के पहले विषय देख लेते हैं, तो 28 विषयों को जोड़ा था। अच्छा सॉरी, माफ कीजिएगा बच्चों, देखो इसके अंतर्गत हमने 29 विषयों को जोड़ा था, 28 नहीं, इसके अंतर्गत हमने 29, 29 विषयों को शामिल किया गया था, 29 विषयों को शामिल किया गया था। और जब हम बारहवीं अनुसूची की बात करेंगे तो बारहवीं अनुसूची में जोड़े गए थे 18 विषय। ये 18 विषय ऐसे थे जिस पर कि जो नगरीय स्थानीय स्वशासन है, ठीक है, वो अपने जो डिसीजन है वह लेगी। इसके अलावा हम आर्टिकल्स की बात करते हैं कि कौन-कौन से जो आर्टिकल्स है वह जोड़े गए थे, तो आर्टिकल देख लो, आर्टिकल 243 से लेकर आर्टिकल मतलब ए बी सी डी ऐसे करके आर्टिकल 243 ओ, ठीक है, इन अनुच्छेदों में बात की गई थी पंचायतों की। और जब हम बात करेंगे 74 की, तो इसमें कौन-कौन से आर्टिकल, इसके आगे के आर्टिकल जस्ट जोड़े गए थे, ठीक है। आर्टिकल 243 पी से लेकर आर्टिकल 243 Z G, आर्टिकल 243 पी से लेकर जेड जी तक, ठीक है, क्लियर है। अब देखो कुछ इंपॉर्टेंट प्रावधान मैं बता देती हूं कि जैसे कि जब हम ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की बात करेंगे, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन या पंचायतों की, इसमें हम पंचायतें भी लिख सकते हैं और यहाँ पर आप nagar palika भी लिख सकते हो, ठीक है। एक एक शब्द से याद कर लो, इसको लिख ही देती हूं मैं, आप भी लिख लीजिए बच्चों। सेवेंटी थर्ड यहाँ पर मैंने पंचायतें लिख दिया, पंचायतें कहां पर, ग्राम के स्तर पर, ठीक है। और 74 जो है यहाँ पर म्यूनिसिपैलिटीज, nagar palika. अब आगे देखो कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताओं की बात करते हैं, जैसे कि ग्रामीण स्थानीय स्वशासन के लिए कौन सी ऐसी विशेषताएं थी जो सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट में जोड़ी गई, और इन विशेषताओं में सबसे पहले तो शामिल है ग्राम सभा, कि एक ग्राम सभा होगी गांव के स्तर पर, और ग्राम सभा में 18 वर्ष से अधिक की आयु के ऐसे व्यक्ति जिनका कि मतदाता सूची में नाम है वो सभी शामिल होंगे। एक ग्राम panchayat के क्षेत्र में <clears throat> जो भी व्यक्ति 18 वर्ष की उम्र प्राप्त कर चुका है, 18 वर्ष का हो चुका है, जिसका कि नाम वोटर लिस्ट में भी है, ऐसा नहीं कि वोटर लिस्ट में नाम नहीं है तब भी आप ग्राम सभा के सदस्य, अगर नाम आपका वोटर लिस्ट में, मतदाता सूची में अगर आपका नाम है तब आप ग्राम सभा के सदस्य हो गए। ग्राम सभा के जो काम है वो राज्य सरकार निर्धारित करती है। एक विशेषता ये हो गई। सेकंड इसकी विशेष विशेषता है पंचायतों की कि इसकी जो प्रणाली है वह थ्री टायर होगी, थ्री स्तरीय प्रणाली होगी, ठीक है, थ्री स्तरीय प्रणाली होगी। इसका मतलब क्या है, त्रिस्तरीय प्रणाली का मतलब क्या है, शॉर्ट में यहां बताती हूं, आगे बाकी हम चर्चा करेंगे। थ्री टायर स्ट्रक्चर क्यों इसका रखा गया।
Three tier structure one two and three, ठीक है। देखो सबसे फर्स्ट, सबसे ऊपर लेवल पर होगी जिला panchayat, जो कि नीतियां, नियम बनाना और विकास की योजनाएं बनाना, ये जिला panchayat का काम होगा, ठीक है। सेकंड हम देखेंगे कि ब्लॉक लेवल पर या मध्यवर्ती स्तर पर, मध्यवर्ती स्तर पर जनपद panchayat, मध्यवर्ती panchayat, जनपद panchayat, ठीक है, तहसील या तालुका लेवल पर होगी, और गांव के स्तर पर, गांव के स्तर पर होगी ग्राम panchayat, ठीक है। इसे ही थ्री टायर कहा गया। तो इसकी संरचना कैसी है बच्चों? त्रिस्तरीय। ये वही संरचना है जो कि बलवंत राय मेहता समिति ने सिफारिश की थी और राजस्थान के नागौर जिलों में जवाहरलाल नेहरू ने उद्घाटन किया था। वो यही त्रिस्तरीय संरचना थी, three tier, three tier structure, ठीक है। अब देखो आगे कुछ और पॉइंट्स देखते हैं। तो इनकी विशेषताओं में सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। इसके अलावा देखो कि जो ग्राम पंचायतों के चुनाव है वह कैसे होंगे और ग्राम पंचायतों की जो अवधि है वह क्या होगी। इसके अलावा ग्राम पंचायतों के चुनाव के लिए एक राज्य निर्वाचन आयोग होगा, ये भी इसकी बहुत बड़ी विशेषता है। राज्य निर्वाचन आयोग, ठीक है, राज्य निर्वाचन आयोग होगा। और वित्त की व्यवस्था के लिए, पैसे की व्यवस्था के लिए कि आखिर ग्राम panchayat जो डिसीजंस लेगी, जो नीतियां बनाएगी, उसके लिए उसके पास, उसको एग्जीक्यूट करने के लिए उसके पास पैसा कहां से आएगा, तो इसके लिए वित्तीय संसाधन, वित्तीय संसाधन उपलब्ध हो, इसके लिए राज्य वित्त आयोग की जो बात है वह की गई कि एक राज्य वित्त आयोग होगा, ठीक है। ये इसकी कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट की। वित्त आयोग, चुनाव आयोग। इसके अलावा एक और देखो आरक्षण की हम बात करेंगे। एक और इसकी विशेषता क्या हो गई कि इसमें जनसंख्या के अनुपात में जो एस सी एस टी है, महिलाएं हैं, उन सभी के आरक्षण की बात की गई और स्पेशली महिलाओं के लिए एक तिहाई आरक्षण है। और यहाँ पर जो आरक्षण है वह ना केवल सदस्यों के लेवल पर है, बल्कि जो भी पंचायतों के अध्यक्ष हैं उनके लेवल पर भी एक तिहाई आरक्षण की जो व्यवस्था है वह एस सी एस टी के लिए भी है। जरूरत पड़े तो राज्य ओबीसी को भी आरक्षण प्रोवाइड कर सकता है। इसके अलावा महिलाओं के लिए भी है। देखो महिलाओं के लिए आरक्षण की विशेषता क्या हो गई पंचायतों में स्थानीय स्तर पर कि एक तिहाई आरक्षण है, और उस एक तिहाई आरक्षण में, एक तिहाई आरक्षण में याद रखना कि अध्यक्ष पद भी शामिल होगा, ना केवल सदस्यों के स्तर पर। ये इसकी कुछ मुख्य विशेषताएं हैं। अब थोड़ा सा शहरी स्थानीय स्वशासन की बात करते हैं, nagar palika की। देखो nagar palika के लिए भी सेम यही विशेषताएं होंगी कि कुछ कुछ जगह पर स्ट्रक्चर में डेफिनेटली अंतर आएगा, लेकिन यहाँ पर हम देखेंगे चुनाव और अवधि सेम होगी, राज्य निर्वाचन आयोग और राज्य वित्त आयोग और आरक्षण की वही व्यवस्थाएं होगी जो कि, कि ग्राम पंचायतों के लिए है, ठीक है, जो कि ग्राम पंचायतों के लिए है, यही व्यवस्थाएं आपके लिए शहरी स्थानीय के लिए होंगे। तो शहरी स्थानीय का थोड़ा सा वर्णन कम रहेगा, पंचायतों की जो बात है वह ज्यादा विस्तार से हमारे संविधान में की गई है। क्लियर? क्लियर है बच्चों? तो यही सारी बात यहाँ पर लिखी हुई है कि ग्रामीण स्थानीय स्वशासन एक ऐसी प्रणाली है, panchayati raj संस्था, ठीक है, ग्रामीण स्थानीय स्वशासन की एक प्रणाली है। सेवेंटी थर्ड संशोधन अधिनियम 1992 के माध्यम से जमीनी स्तर पर लोकतंत्र को साकार करने के लिए संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया और देश में ग्रामीण विकास का जो कार्य है वह इसको सौंपा गया। इस अधिनियम ने भारत में संविधान में एक नया भाग जोड़ा, भाग 9, ठीक है, भाग 9 जोड़ा और 243 से लेकर 240 तक जो अनुच्छेद है उसको भी ऐड किया। इसके अलावा एक नई 11वीं अनुसूची जोड़ी गई और इसमें 29 ऐसी मदें जो है वह शामिल की गई। तो ये इंपॉर्टेंट बातें हैं क्योंकि देखो समटाइम्स क्या होता है कि हो सकता है कुछ बच्चों को ये पॉइंट्स जो है वह आपस में कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो मान लीजिए अगर उसने केवल पीडीएफ देखी तब भी वो समझ पाएगा क्योंकि नेक्स्ट पेज में ही इसका सारा वर्णन है। अब आगे हम बात करेंगे बच्चों की इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ। तो डेवलपमेंट हम देखेंगे कि इसमें कुछ समितियां थी जिन्होंने समय समय पर कई तरीके के अलग अलग संविधान, अलग अलग संशोधन की बात की, अलग अलग सिफारिशें की ताकि panchayati raj व्यवस्थाओं को बहुत स्ट्रांग बनाया जा सके। शुरुआत होती है बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों से। और देखो बलवंत राय मेहता समिति हम देखेंगे कि 1957 के आसपास, 1957 में बलवंत राय मेहता समिति ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी 1957 में। और इसका मेन काम था बलवंत राय मेहता समिति की योजना आयोग के द्वारा जो दो कार्यक्रम चलाए गए थे उनका एक तरीके से मूल्यांकन करना, ठीक है। तो बलवंत राय मेहता समिति को बस हम पढ़ लेते हैं। देखो बच्चों कि योजना आयोग ने क्या किया था कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम का शुभारंभ किया है ना, और यहाँ पर एक राष्ट्रीय प्रसार सेवा भी 2 अक्टूबर 1953 को शुरू की गई थी, लेकिन दोनों ही असफल रही। अब इन दोनों के लिए असफल होने के जो कारण थे सफल, ठीक है, सामुदायिक विकास कार्यक्रम, इनकी जांच करने के लिए बलवंत राय मेहता समिति 1957 में बनाई गई थी। और एक तरीके से सहभागी एक जो लोकतंत्र है और त्रिस्तरीय पंचायतों की जो बात है वह बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिशों के बाद ही शुरू हो पाया था। इसके अलावा देखो ये सारी बातें हमने कर ली। और 2 अक्टूबर 1959 को राजस्थान के नागौर जिलों में जो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्घाटन किया गया था वह यही त्रिस्तरीय panchayat थी, ठीक है। तो यहाँ पर ये बलवंत राय मेहता समिति की बात हो गई। अब इसके अलावा देखो अशोक मेहता समिति, अशोक मेहता समिति 1977, अशोक मेहता समिति 1977। और देखो बच्चों इसका मेन काम था कि पंचायतें तो चूंकि काम कर रही थी, संवैधानिक दर्जा नहीं था पर वो काम कर रही थी, तो पंचायतें, पंचायतों को बहुत सारी कमियां थी, लेकिन तो पंचायतों का पुनरुद्धार और पुनर्जीवन प्रदान करने के लिए, ठीक है, पंचायतों का जो हम एक पुनर्जीवित की बात करें, इनको पुनर्जीवन प्रदान करने के लिए इसका गठन किया गया। एक एक शब्द हमेशा याद रखो। तो पंचायतों का पुनर्जीवन प्रदान करना अशोक मेहता समिति, बलवंत राय मेहता समिति, दो कार्यक्रम क्यों असफल हुए थे उसके कारणों की जांच करना, ठीक है। इसके अलावा देखो बच्चों, इस समिति के द्वारा यह कहा गया कि त्रिस्तरीय से काम नहीं बनेगा, आप क्या करो, आप द्विस्तरीय पद्धति को अपना लो। अभी तक थ्री टायर स्ट्रक्चर की बात हो रही थी ना, बलवंत राय मेहता समिति ने, ये इन दोनों में अंतर है और ये अंतर यूपीएससी ने पूछा है बच्चों, त्रिस्तरीय प्रणाली की बात की थी, तो इसने कौन सा गायब किया था, कौन सा स्तर गायब किया था? द्विस्तरीय पद्धति की, की जो सिफारिश है, ठीक है, द्विस्तरीय पद्धति की सिफारिश अशोक मेहता समिति ने की। और यहां पर यह कहा गया कि एक तो जिला स्तर पर हो, दूसरा मध्यवर्ती हो, ठीक है, जिला मंडल हो और मंडल panchayat हो, जिला मंडल और मंडल panchayat, ये दो जो पद्धति है, द्विस्तरीय पद्धति की बात इन्होंने की अशोक मेहता समिति ने। आप जिला परिषद भी लिख सकते हैं, जिला मंडल नहीं, जिला परिषद, ठीक है। तो ये क्या था, ये द्विस्तरीय पद्धति की बात हो गई। तो अशोक मेहता और बलवंत राय, इन दोनों के बीच में ये बहुत बड़ा डिफरेंस था। इसके अलावा इसके अलावा ये कहा गया कि अगर आपको पंचायतों को पुनर्जीवन, ये इसका उद्देश्य है, ठीक है, लिख लेना। तो पंचायतों को पुनर्जीवन कैसे मिलेगा? जब इनके पास आर्थिक संसाधन होंगे। आपको लगता है कि बिना आर्थिक संसाधन के बिना आर्थिक संसाधन के आप सशक्त हो सकते हैं? और अगर आर्थिक संसाधन चाहिए तब आपको क्या करना होगा, आपको कर लगाने का जो अधिकार है वह मिलना चाहिए। अब चूंकि बात तो हो रही है स्थानीय सुशासन की, तो ऑब्वियस सी बात है कि केंद्र और राज्य के जो कर होंगे उस पर तो अधिकार दिया नहीं जाएगा। तो जो टोल टैक्स होते हैं या फिर जो मार्केट में बाजार मंडी जो लग रही है उससे जो टैक्स है वह खड़े कर वह ले सकते हैं, या फिर आप देखते हैं कि जो फेरी वाले हैं, ठीक है, वहां से nagar palika और जो पंचायतें वह उनसे पैसा ले सकते हैं। तो यहाँ पर एक तरीके से स्थानीय कर लगाने की सिफारिश, ताकि इसके पास संसाधन उपलब्ध हो, ये अशोक मेहता समिति ने की कि आर्थिक संसाधन के पास उपलब्ध हो और कर लगाने की जो व्यवस्था है, कराधान की शक्ति इन्हें दी जाए, कराधान की शक्ति, ठीक है, कराधान की जो शक्ति है वह दी जाए। और एक और इंपॉर्टेंट है, इसमें कहा जा गया था कि सोशल ऑडिट कराया जाए, सामाजिक रूप से जो लेखा है, ठीक है, ऑडिटिंग करी जाए इसके कामों की, सामाजिक लेखा जो परीक्षण है वह हो सके, ये भी इसमें एक विशेषता आप लिख लो, ठीक है। साथ ही देखो देखो अशोक मेहता समिति की सिफारिशें अच्छी थी, लेकिन जनता पार्टी की सरकार आई थी तभी अशोक मेहता समिति का गठन किया था जनता पार्टी की सरकार ने 1977 में। लेकिन हम देखेंगे बच्चों की बहुत ही जल्द जनता पार्टी की जो सरकार है जब वह भंग हो गई तो अशोक मेहता समिति की जो सिफारिशें हैं ये लागू नहीं हो पाई। अगला क्वेश्चन, मान लीजिए चार समिति आपको दे दी और उसमें लिख दिया कि ऐसी कौन सी समिति थी जिसकी सिफारिशें द्विस्तरीय पद्धति की थी, लेकिन जनता पार्टी जो जनता की जनता पार्टी की सरकार थी उसके विघटन होने के बाद सिफारिशें जो है वह लागू ना हो सकी, अशोक मेहता समिति, ठीक है, क्लियर है।
अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जी वी के राव समिति के बारे में। देखो सबसे पहले तो ये देखो कि जो जीवी के राव समिति थी इसका मुख्य उद्देश्य क्या था। एक तो 1985 याद रखो, 1985 का गठन, और इसका मेन उद्देश्य था बच्चों कि जो गांव के, गांव में जो गरीबी है, ठीक है, उसका विकास, गरीबी है उसका उन्मूलन कैसे हो, विकास जो है वह कैसे हो। तो जीवी के राव समिति का मुख्य उद्देश्य था ग्रामीण विकास, ग्रामीण विकास व गरीबी उन्मूलन, ग्रामीण विकास व गरीबी का उन्मूलन, ठीक है। तो इसके लिए कुछ सिफारिशें देना और जो गरीबी उन्मूलन के लिए जो कार्यक्रम चल रहे थे उनकी समीक्षा करना, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रमों की समीक्षा करना, ठीक है। जानते हो उसने क्या पाया कि समीक्षा, not a समीक्षण, समीक्षा। जीवी के राव समिति कहती है कि पंचायतें अगर अपना काम ठीक से नहीं कर पा रही है तो उसके पीछे कारण है, और इसके पीछे कारण है नौकरशाही। एक तो उद्देश्य हो गया 1985 हो गया, कहा कि नौकरशाही जो है, अफसरशाही इतनी ज्यादा है, नौकरशाही के कारण पंचायतें कमजोर हो रही हैं, नौकरशाही के कारण जो पंचायतें हैं वह कमजोर हो रही हैं, तो इसलिए इनका हस्तक्षेप कम हो, ठीक है, कमजोर हो रही हैं, ये इसका एक निष्कर्ष था। साथ ही इसमें यह भी कहा गया कि नियमित रूप से निर्वाचन होना चाहिए, नियमित रूप से जो पंचायतें हैं उनका चुनाव हो, सारी चीजें, ये सारी चीजें पहले चल ही रही थी, सब अपनी अपनी सिफारिशें कर रहे थे, ठीक है, क्योंकि अब तक 73 और 74 अमेंडमेंट नहीं हुए थे ना, तो जीवी के राव समिति का एक उद्देश्य और एक हमने देख लिया। तो अब मान लीजिए प्रश्न आ गया कि नौकरशाही के कारण पंचायतों का कमजोर होना, नौकरशाही के कारण पंचायतों का कमजोर होना, ये किसने कहा था? तो यहां पर जीवी के राव समिति, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट हम समिति की बात करेंगे जो कि हमारे आगे है एल एम सिंघवी समिति। एल एम सिंघवी समिति 1986 और ये राजीव गांधी की सरकार के समय। एल एम सिंघवी समिति 1986 जब राजीव गांधी की सरकार थी, ठीक है। अब देखो तो इसका मेन उद्देश्य क्या था, मेन उद्देश्य देखो, मेन उद्देश्य याद करना है ना हमें सभी के, लोकतंत्र व विकास के लिए पंचायतों का पुनरुद्धार। लोकतंत्र के विकास के लिए, लोकतंत्र के विकास के लिए पंचायतों का पुनरुद्धार। यहां पर पुनर्जीवन की बात किसने की थी? अशोक मेहता ने। लोकतंत्र के विकास के लिए panchayati raj का पुनरुद्धार, ठीक है, ये मेन उद्देश्य था। अब देखो बच्चों, एल एम सिंघवी समिति, अब वो समय था जब मान्यता, जब संवैधानिक रूप से मान्यता देने की जो बात है वह की जाने लगी थी कि आप लाख सिफारिशें कर लो कि नियमित चुनाव कराओ, नौकरशाही कम करो, लेकिन उसके बाद भी ठीक तरीके से जो काम है वह नहीं होगा। तो एल एम सिंघवी समिति के द्वारा क्या कहा गया था कि संवैधानिक रूप से जो मान्यता है वह मिलनी चाहिए, पंचायतों को संवैधानिक मान्यता जो है वह दी जाए, नियमित व निष्पक्ष चुनाव हो, ये बात यहां पर भी कही गई। कई सिफारिशें ऐसी होंगी जो कि एक से ज्यादा समिति भी करेगी, ठीक है। नियमित व निष्पक्ष जो है वह चुनाव हो, रेगुलर एंड न्याय पंचायतों की स्थापना की बात की कि गांव panchayat तो ठीक है, उसके साथ साथ न्याय पंचायतें भी हों ताकि जो और भी न्याय से संबंधित काम है वह देख सके। साथ ही इसमें यह कहा गया बच्चों कि अगर किसी तरह का कोई विवाद होता है ना तो उसके लिए अधिकरण बनाए जाएं। पंचायतों का अगर कोई विवाद है तो यहाँ पर अलग से जो ट्रिब्यूनल्स नहीं बना लेते हैं, स्पेशली ट्रिब्यूनल्स मान लीजिए कि स्पेशली किसी एक विषय को सॉल्व करने के लिए, किसी एक डिस्प्यूट या विवाद को सॉल्व करने के लिए ट्रिब्यूनल्स बना लिए गए, तो यहाँ पर इस तरीके के जो ट्रिब्यूनल्स है वह बनाए जाए। तो ये कुछ ऐसी बातें थी जो एल एम सिंघवी समिति के द्वारा 1986 में जिसकी स्थापना हुई थी तब कही। आगे देखो बच्चों, अब आती है थुंगन समिति और गाडगिल समिति, थुंगन समिति एंड गाडगिल समिति, ठीक है। तो अब देखो थुंगन एंड गाडगिल समिति, चलिए कुछ पॉइंट्स और बता देती हूं। देखो थुंगन समिति जो कि 1986 में आई थी, 1988, 86 नहीं, 1988, 1988, ठीक है। अब देखो तो यहां पर बच्चों इसमें यह कहा गया कि जो पंचायतें हैं उनके राजनीतिक व प्रशासनिक जो ढांचा है उसकी जांच की जाए, राजनीतिक व प्रशासनिक, राजनीतिक व प्रशासनिक ढांचा की जांच की जाए और पता लगाया जाए कि आखिर जो प्रॉब्लम्स है वह क्या हैं और किस तरीके से पंचायतों का एक तरीके से आर्थिक और बाकी जो सशक्तिकरण है वह हो सकता है।
अब याद रखना बच्चों कि यहाँ पर यह कहा गया, कुछ चार पॉइंट्स है जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर थुंगन समिति के द्वारा भी जो सिफारिशें दी गई उसमें एक तो कहा था कि भाई आरक्षण का प्रावधान हो महिलाओं के लिए भी, एससी एसटी के लिए भी, जरूरत पड़े तो ओबीसी के लिए भी, मतलब जो सरकार सही समझे, और स्पेशली महिलाओं के लिए तो हो ही, तो सभी को जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण मिले। इसके अलावा यहां पर कहा गया कि अब अब बात आ गई कि जो चुनाव है वह पांच वर्ष की बात हो गई। अभी तक चुनाव की, नियमित चुनाव की बात हो रही थी, लेकिन यहां पर स्पेशली पांच वर्ष की बात की कि पांच वर्ष में नियमित जो चुनाव है वह होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट सिफारिश इसमें की गई कि संवैधानिक मान्यता दी जाए, संवैधानिक मान्यता जो है वह प्रदान की जाए, ठीक है। और यहां पर भी त्रिस्तरीय पद्धति की बात की गई, थ्री टायर स्ट्रक्चर, त्रिस्तरीय पद्धति, ठीक है। कोई भी शब्द आपके लिए अब ऐसा तो नहीं लग रहा कि त्रिस्तरीय का मतलब समझ में नहीं आ रहा, पहले बता दिया मैंने, है ना। अब देखो बच्चों, गाडगिल समिति की बात करते हैं तो यहां पर 1988 में, 1988 गाडगिल समिति, और यहां पर मेन ये था उद्देश्य, बस इसका याद कर लो, गाडगिल समिति का मेन उद्देश्य था कि पंचायतों को प्रभावी कैसे बनाया जाए, बस बेटरमेंट के लिए, है ना, पंचायतों को प्रभावी कैसे बनाया जाए, कैसे बनाया जाए, ठीक है। अब देखो इसके लिए कुछ सिफारिशें की, तो बेसिकली ये गाडगिल समिति हो गई। तो यहाँ पर हमने सभी समितियों के कुछ कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वह हमने पढ़ लिए, इतने में आपका पीटी का जो काम है वह हो जाएगा, क्लियर। अब हम चलते हैं संवैधानिकरण की, कि आखिर संवैधानिकरण जो है वह आखिर हुआ कैसे था, ठीक है। संवैधानिकरण कैसे हुआ था, कुछ पॉइंट्स हम पढ़ लेते हैं, कुछ पॉइंट्स मैं लिखवा दूंगी। अब देखो बच्चों, तो जीवी के राव समिति था, ये हमारा हो चुका, बाकी आप पढ़ लीजिएगा मेन मेन चीजें। अब देखो बच्चों, हम देखेंगे कि राजीव गांधी की जब सरकार आई थी, राजीव गांधी की सरकार में चौसठवां संविधान संशोधन आया था 1989 में, लेकिन ये पारित नहीं हो सका। क्यों? क्योंकि विपक्ष यहाँ पर, विपक्ष के द्वारा ये कहा गया कि देश की अखंडता के लिए एक तरीके से खतरा है और एक मजबूत केंद्र होना चाहिए। तो पंचायती राज्यों को सशक्त बनाने के उद्देश्य से चौसठवां संविधान संशोधन विधि, ऐसा नहीं है कि पहली बार ही सेवेंटी थर्ड और सेवेंटी फोर अमेंडमेंट आए और वो पास हो गए, इसके पहले भी चौसठवां संविधान संशोधन आ चुका था राजीव गांधी सरकार के समय में, लेकिन लोकसभा में तो ये प्रस्तुत हो गया, पारित हो गया, लेकिन राज्यसभा में पारित नहीं हो पाया, ठीक है। ये पहली बात हो गई। अब देखो, तो ये यहां पर ये पहली बात हो गई राजीव गांधी सरकार के समय, ये 1989 की बात है, राजीव गांधी की सरकार वाले पहला भाग हो गया। अब देखो दूसरी बात यह है बच्चों कि जब हम बात करेंगे वीपी सिंह की सरकार थी 1989, वीपी सिंह, ठीक है, वीपी सिंह सरकार। और यहां पर देखो कि जून 1990 में, जून 1990 में एक जो विधेयक है पंचायती राज पर, वह विधेयक लाया गया। लेकिन याद रखना कि सितंबर में ही, सितंबर 1990 में जो सरकार है वह गिर गई, वीपी सिंह की जो सरकार है वह गिर गई, ठीक है। और जब सरकार गिर गई बच्चों तो विधेयक भी खत्म हो गया, विधेयक क्या हुआ, खत्म हो गया। इसके बाद आता है नरसिम्हा राव सरकार, और यहां पर यूपीएससी के द्वारा पूछा गया कि किसकी सरकार, किसके प्रधानमंत्रित्व के काल में जो पंचायतें हैं उसको संवैधानिक दर्जा मिला, तो नरसिम्हा राव सरकार, ठीक है। तो ये वन हो गया, ये टू हो गया, और तीसरा क्या है, नरसिम्हा राव सरकार, नरसिम्हा राव सरकार, ठीक है, कांग्रेस के पीएम थे नरसिम्हा राव। और ऐसे में सितंबर 1991 में, सितंबर 1991 में लोकसभा में विधेयक लाया गया, लोकसभा में संविधान संशोधन विधेयक लाया गया, और फाइनली ये सेवेंटी थर्ड, तिहत्तरवां संविधान संशोधन जो विधेयक है, ठीक है, ये अधिनियम बन गया। और 24 अप्रैल, 24 अप्रैल सितंबर 1991 में लाया गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन विधेयक, ठीक है। याद रखना कि 1992 में ये पारित हुआ, 1992 में पारित हुआ, और इसके लागू होने की तिथि आप जानते हैं क्या है बच्चों, 24 अप्रैल। ये पंचायतों की बात हो रही है, 24 अप्रैल 1993 ये लागू, ये प्रभावी होने की तिथि है। समय तो कुछ रहता नहीं, राष्ट्रपति जब हस्ताक्षर करेंगे तभी से तो प्रभावी माना जाएगा ना। 24 अप्रैल वह दिन था जब से यह जो पंचायतों वाला है ये प्रभावी हो गया। अब देखो एक और पॉइंट हम करंट अफेयर से जोड़ लेते हैं। 24 अप्रैल की बात हो गई तो आपने राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस सुना होगा। राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस क्यों मनाया जाता है आखिर, ठीक है। पहली बार तो देखो इसको 2010 में मनाया गया था, लेकिन यहां पर बच्चों 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया जाता है क्योंकि तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम जो था उसका प्रतीक है ना, उसके प्रभावी होने, उसके लागू होने का प्रतीक है। तो 24 अप्रैल इस बार का जो 2022 की अगर हम बात करें, अभी तो अप्रैल आया नहीं है, तो यहाँ पर जो पिछले बार की हम बात करें तो 2022 को जो मनाया गया था वो बारहवां राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस था, क्योंकि 2010 से शुरू हुआ था, ठीक है। और याद रखना कि 2022 को जो स्वामित्व योजना है ना, स्वामित्व योजना, स्वामित्व योजना का मतलब क्या था कि गांव के जो सबसे, गांव की सब, गांव की भूमि का जो स्वामित्व है उसको ठीक करने का प्रयास करना। गांव का सबसे बड़ा मुद्दा जानते हो क्या है कि जो जमीन है ना उसको लेकर बहुत ज्यादा डिस्प्यूट्स होते हैं, बहुत ज्यादा विवाद होते हैं, किसकी कौन सी जमीन है, किसकी ऑनरशिप किस जमीन पर, ये पता ही नहीं है। तो यहाँ पर प्रॉपर स्वामित्व योजना के मतलब क्या है कि ड्रोन से आपने मैप कर लिया, मैप के बाद आपने सर्टिफिकेट दे दिया, बस यही स्वामित्व योजना है। तो इस बार क्या है कि जो स्वामित्व योजना के अंतर्गत जो ई संपत्ति जो कार्ड थे ना, वो उसका वितरण किया गया था ये बारहवें राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के दिन, ठीक है। क्लियर हुआ? तो ये भी आपका जुड़ा हुआ है इससे। देखो आया समझ में? अब देखो कुछ विशेषताओं की मैं आपसे बात करती हूँ। क्लियर हो गया बच्चों इतना कि ये 24 अप्रैल 1993 से ये प्रभावी हुआ और ये प्रभावी होने वाला जो दिन है, हम इस दिन राष्ट्रीय पंचायती राज जो दिवस है वह हम मनाते हैं। क्लियर? चलो अब हम कुछ महत्व और विशेषताओं की बात करेंगे। ये महत्व और विशेषता सेवेंटी थर्ड की है। तो सबसे पहला तो है बच्चों इसमें ग्राम सभा। अब देखो ग्राम सभा क्या होगी, यूपीएससी यहां से क्वेश्चन पूछ चुका है, कुछ स्टार लगा देती हूँ, पहले लगाया नहीं, अपने आप लगाते रहना, ठीक है। अब देखो बच्चों ग्राम सभा में ऐसा व्यक्ति जो उस panchayat क्षेत्र में रहता हो और वह 18 वर्ष की आयु पूरी कर चुका हो, प्लस मतदाता सूची में उसका नाम हो, वोटर आईडी हो, बस सीधी बात है, मतदाता सूची में उसका नाम हो तो वह ग्राम सभा का सदस्य बन जाता है, ठीक है, ग्राम सभा का सदस्य बन जाता है। यूपीएससी ने यहाँ पे क्वेश्चन पूछा था कि ग्राम सभा का सदस्य हर एक वो व्यक्ति होगा जो कि उस क्षेत्र में रह रहा है, वो गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक आयु का तो लगा हुआ है ना कि 18 वर्ष की आयु हो। देन नेक्स्ट देखो बच्चों कि ग्राम सभा जो है वह कौन से काम करेगी, तो राज्य सरकार के द्वारा जो काम डेलीगेट किए जाएंगे, राज्य सरकार के द्वारा जो जो जवाबदेही, जो जिम्मेदारियां तय की जाएंगी, वो काम ग्राम सभा का होगा। अब हम बात करेंगे त्रिस्तरीय प्रणाली किसको को, तो आप समझ ही गए होंगे त्रिस्तरीय प्रणाली, ठीक है। फिर भी कुछ बातें बता देती हूं मैं आपको। तो यहाँ पर ये जो थ्री टायर जो स्ट्रक्चर था बच्चों, तो सबसे शुरुआती स्तर यहाँ पर किसका, जिला panchayat का। मध्यवर्ती जो स्तर है, ठीक है, ये जनपद panchayat, जनपद panchayat और ग्राम panchayat गांव के स्तर पर, ठीक है। अब देखो ग्राम panchayat सदस्यों की हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि तीनों ही स्तर पर बच्चों, तीनों ही स्तर पर जो सदस्यों का चयन है ना, जो सदस्यों का चुनाव है प्रत्यक्ष होगा। सदस्यों का चुनाव कैसे होगा? डायरेक्ट होगा, प्रत्यक्ष रूप से होगा, वहां के लोग करेंगे, प्रत्यक्ष रूप से चुने जाएंगे। लेकिन जब हम अध्यक्ष की बात करेंगे, अब यहां से यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा कि लेकिन जब हम अध्यक्ष की बात करेंगे तो आपने ग्राम panchayat का जो अध्यक्ष है, जो सरपंच है, ठीक है, तो इसका तो चुनाव आपने प्रत्यक्ष रीति से कर लिया, लेकिन मध्यवर्ती और जिला panchayat के जो अध्यक्ष होंगे इनका चुनाव अप्रत्यक्ष तरीके से होगा।
अप्रत्यक्ष विधि से अध्यक्ष की बात हो रही है, सदस्य तो तीनों ही स्तर पर प्रत्यक्ष रूप से चुने जाएंगे, लेकिन जब हम अध्यक्ष की बात करेंगे तो अध्यक्ष में क्या अंतर है? ग्राम panchayat का जो अध्यक्ष है वह प्रत्यक्ष रूप से ग्राम सभा के सदस्यों के द्वारा चुना जाएगा, panchayat सदस्यों के द्वारा चुना जा रहा है। लेकिन जब हम जिला panchayat की बात करेंगे और जब हम मध्यवर्ती जनपद panchayat के अध्यक्ष की बात करेंगे बच्चों, तो यहाँ पर ये जो अध्यक्ष है उसे इनडायरेक्ट मेथड से अप्रत्यक्ष रीति से चुना जा रहा है। क्लियर? क्लियर हुआ? अब नेक्स्ट देखो, अब हम बात करते हैं सदस्य व अध्यक्ष। अच्छा हो गया ना, ये तो साथ साथ हो गया, ठीक है, हो गया बच्चों यहाँ पर ये। चलो आओ आगे देखते हैं। और नेक्स्ट है सीटों का आरक्षण। देखो सीटों का जो आरक्षण है, आ रहा है ना समझ में ऐसे भी। सीटों के आरक्षण की जब हम बात करेंगे तो यहां पर सभी स्तरों पर, सभी स्तरों पर एससी एसटी और जहां अगर राज्य शामिल कर दे तो ओबीसी, सभी स्तरों पर आरक्षण का प्रावधान होगा। और ये जो आरक्षण है वह कैसे दिया जाएगा? जनसंख्या के अनुपात में, ठीक है। आरक्षण का प्रावधान, आरक्षण कैसे दिया जाएगा? जनसंख्या के अकॉर्डिंगली, जनसंख्या के अनुपात में। अच्छा, आप एक चीज को देखेंगे नोटिस, अगर आप नोटिस करते हैं कि इस बार जो है वह सरपंच की या फिर आ, जो भी है, जो भी स्थानीय स्तर पर सरकारें हैं, आप देखेंगे उसमें किसी बार जो है वह एसटी की सीट आई, उस बार किसी बार महिला की सीट आई, इस तरीके से सीट आती है, अगर आपने कभी सुना हो। वो यही है बच्चों, वही आरक्षण वाली बात है, है ना। तो जनसंख्या के अनुपात में सभी स्तरों पर सीटें, तो एक तो सभी स्तरों पर जनसंख्या के अनुपात में, और याद रखना अध्यक्ष पद के लिए भी आरक्षण है, अध्यक्ष व सदस्य, अध्यक्ष व सदस्य सभी के लिए, है ना, अध्यक्ष व सदस्य सभी के लिए आरक्षण का जो प्रावधान है वह किया गया। और एक सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कि एक तिहाई सीटें, एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए भी होंगी, एक तिहाई सीटें यहाँ पर महिलाओं के लिए आरक्षण होगा, ठीक है। जानते हो एक सबसे बड़ी चुनौती क्या है, जो अगर आपने panchayat वेब सीरीज देखी होगी तो उस panchayat वेब सीरीज में जो फुलेरा ग्राम panchayat को दिखाया गया उसमें यह बताया गया कि वहां पर प्रधान जो है गांव की वह है तो एक महिला, लेकिन उसके बाद भी उसका जो पति है ना, सरपंच पति की एक बड़ी प्रॉब्लम है। तो जब कभी आपको ग्राम पंचायतों को लेकर या स्थानीय स्वशासन में क्या एक समस्या है, तो वहां पर महिलाओं का जो आरक्षण है दिखाने के लिए है तो कि भाई इस बार सीटें आई थी, जो पिछली बार जो सरपंच बना था, चूंकि उसने पैसा धन नाम सब कमा लिया है, एक दबदबा हो गया, अब वह अपनी पत्नी के नाम से शासन कर रहा है, मतलब सरपंच पति का कॉन्सेप्ट जो है, है ना। तो महिलाओं का आरक्षण हर सी, मतलब सीट अध्यक्ष के लिए भी और सदस्यों के स्तर पर भी सीटों का आरक्षण किया गया है, लेकिन उसके बाद भी एक सबसे बड़ी परेशानी क्या है कि डायरेक्ट जो प्रतिनिधित्व है वह नहीं है, डायरेक्ट जो पार्टिसिपेशन है वह महिलाओं का नहीं है, तब क्या फायदा है ऐसे आरक्षण का। दूसरी बात, यहां से एक जो मुद्दा उठता है कि अगर हमने local government पर, अगर हमने स्थानीय सुशासन के स्तर पर हमने एक तिहाई आरक्षण का प्रावधान कर लिया है, तो हमने राज्य विधानमंडल में या केंद्र विधानमंडल में ऐसा प्रावधान अब तक क्यों नहीं कर पाए? यहाँ पर भी व्यवस्थाएं और कई विधेयक और इस तरह की चीजें आ तो रही हैं, लेकिन हम कहते हैं कि राजनीतिक इच्छा शक्ति उतनी नहीं है, या फिर महिलाओं का उतना ज्यादा वहां पे पार्टिसिपेशन भागीदारी नहीं है, या नंबर ऑफ इतनी वुमेन्स नहीं है कि वो जाकर उस चीज को पारित करा ले। तो ये कुछ ऐसी बातें, ये कुछ ऐसे मुद्दे हैं। तो कई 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 जो मुद्दे हैं बच्चों, ये अपने आप में एक बड़े इश्यूज है जिसको कि आपको अलग से करंट अफेयर के लिए भी तैयार करना चाहिए, है ना। चलिए अब देखो आगे हम बात करेंगे, सीटों का आरक्षण हमारे लिए हो गया, राज्य चुनाव आयोग है ना, राज्य निर्वाचन आयोग या राज्य चुनाव आयोग। बेसिकली देखो एक राज्य चुनाव आयोग की व्यवस्था भी यहाँ पर की गई है, और ये जो राज्य निर्वाचन आयोग है इसका मेन काम होगा पंचायतों के चुनाव कराना। मेन काम क्या होगा? पंचायतों के चुनाव कराना, है ना, पंचायतों के चुनाव कराना। याद रखना कि बच्चों ये ऑटोनोमस होगी, अच्छा स्वायत्त होगी, है ना, ऑटोनोमस स्वायत्त लिख लो बच्चों, ऑटोनोमस होगी, एक स्वायत्त संस्था होगी, इसके पास अपने काम करने के लिए सारे अधिकार होंगे। और याद रखना कि राज्य निर्वाचन आयोग जो है और जो हमारा भारत निर, भारत निर्वाचन आयोग है, ठीक है, इसके अधीन नहीं है। भारत का जो निर्वाचन आयोग है ना, भारत का जो निर्वाचन आयोग है के अधीन नहीं है, याद रखना इस बात को। अब यूपीएससी ने जानते हैं एक सेंटेंस क्या पूछा था, ये एक सेंटेंस पूछ लिया था और उसमें ये लिख दिया था, उस सेंटेंस में बच्चों ये लिख दिया था कि जो राज्य का निर्वाचन आयोग है ना, ये भारतीय निर्वाचन आयोग के अधीन है। मैंने यहां पर स्पष्ट रूप से बता दिया कि नहीं है, बस क्वेश्चंस यहीं से आते हैं। क्लियर? अब देखो, अब राज्य वित्त आयोग होगा। बेसिकली राज्य वित्त आयोग का मेन काम क्या होगा? राज्य वित्त आयोग का मेन काम क्या होगा कि जो राज्य है और जो पंचायतें हैं, नॉट ओनली केवल पंचायतें, स्थानीय जो सरकार है, पंचायतें भी nagar palika, क्योंकि nagar palika की बात हम आगे करेंगे। तो यहां पर बच्चों पंचायतों को जो वित्त आवंटन है उसकी सिफारिश करने के लिए होगा, ठीक है, जो करों का आवंटन है उससे सिफारिश करने के लिए होगा, राज्य जो अनुदान है वो करेगा। एक और प्रश्न यूपीएससी ने पूछा था, एक और मैं आपको सेंटेंस बताती हूं। पंचायतों के लिए जो वित्त का आवंटन है, जो पैसा, जो अनुदान दिया जाता है, वो केंद्र सरकार सिफारिश नहीं कर सकती, क्योंकि राज्य वित्त, क्योंकि इसके लिए अलग से राज्य वित्त आयोग है। ऐसा कहा कॉन्सेप्ट, ऐसा कहीं नहीं लिखा।
स्पष्ट रूप से मेंशन है कि केंद्र सरकार भी इस तरीके की सिफारिश करती है। और आगे हम द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की एक रिपोर्ट की बात करते हैं। द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की रिपोर्ट में यह कहा गया है कि राज्य वित्त आयोग जो है वह डेफिनेटली वह राज्य स्तर पर सिफारिशें करेगा कि किस तरीके से जो राज्य सरकार है वह पंचायतों को या स्थानीय सरकार को वित्त का आवंटन करेगा, फंड का आवंटन करेगा। और केंद्र स्तर पर अगर हम केंद्रीय वित्त आयोग की बात कर ले जो कि आपका आर्टिकल 280 में है, वह भी इस बात का प्रावधान कर सकता है कि केंद्र सरकार से कौन से अनुदान दिए जाएंगे। ठीक है, क्लियर है। अब देखो संघीय क्षेत्रों पर लागू होना, अच्छा जो हमारे केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर किस तरीके से ये लागू होगा, तो बच्चों याद रखना कि चूंकि हमारे संघीय जो भी हमारे कितने हैं अभी यूटीज, बताओ जरा जल्दी से कितने यूटीज और कितने राज्य हैं। अभी जब से ये आपका जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो है वह दो यूटीज बन गए, दमन दीप और दादरा नगर हवेली, उसका 2020 में मर्जर हो गया, तब से आप सभी को जो पहले रटा हुआ था ना कि इतने राज्य इतने केंद्र, वो सब मिक्स हो गए होंगे, है ना। आधे बच्चे जो है अभी भी गलत सोच रहे होंगे कि कितने यूटीज और कितने राज्य हैं। तो बच्चों जो आपके संघ क्षेत्र है ना उस पर किस तरीके से पंचायतें पंचायतों के जो प्रावधान है वह लागू होंगे, याद रखना चूंकि जो भी हमारे केंद्र हैं वो राष्ट्रपति के एक तरीके से शासन में होते हैं, राष्ट्रपति का डायरेक्ट उन पर शासन होता है, तो वह वहां के जो भी राज्यपाल गवर्नर है या जो भी है उनके माध्यम से शासन करेंगे। तो राष्ट्रपति के द्वारा उन नियमों को एज it is या उन नियमों में संशोधन करके संघीय क्षेत्रों पर उसको लागू किया जा सकता है। ठीक है, अब एक और इंपॉर्टेंट प्रावधान, कुछ ऐसे राज्य भी है बच्चों जिसे कि सेवेंटी थर्ड जो आपका अमेंडमेंट है, ज्यादा ऊपर चला गया एरो यहीं पर कर देते हैं, जो आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन है कुछ राज्यों में लागू नहीं होता, एक तरह से उन्हें छूट प्राप्त है उससे। ठीक है, अब इन राज्यों के बारे में क्या है, इन राज्यों के लिए एक एक्ट आता है बच्चों जिसे कि कहा जाता है पेसा एक्ट। पेसा एक्ट से यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा है, पेसा अधिनियम, पेसा पेसा, ठीक है, एक पेसा एक्ट आया था, आओ इसको पढ़ लेते हैं। देखो बेसिकली था क्या बच्चों, पेसा एक्ट का मतलब ये था कि ऐसे राज्य जिन्हें एक तरीके से पंचायतों के जो भी नियम बने, जो 73 अमेंडमेंट था, अधिनियम जो आया, ठीक है, उससे एक तरह से सुरक्षा है कि ठीक है भाई वहां लागू नहीं होगा। तो इन सभी के लिए आया पेसा अधिनियम। इसको विस्तार अधिनियम भी कहा जाता है, इसको पंचायतों का एक तरीके से एक्सटेंशन हम कहते हैं। तो भूरिया समिति की सिफारिशों के आधार पर आया था, एक तो ये याद रखो किस समिति की सिफारिशों पर आया था, भूरिया समिति की सिफारिशों पर आया था, the provision of the panchayat extension to the schedule area act. ठीक है, 1996 में panchayat उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों का विस्तार, अनुसूचित जो क्षेत्र है उनके लिए आया हुआ था, जो शेड्यूल्ड एरिया है उनके लिए ये पेसा एक्ट है, ठीक है। इसमें किया क्या गया था कि panchayat के जो नियम है ना उसको थोड़ा सा और ढीला करते हुए, panchayat के जो नियम है उन्हें उस जगह के अकॉर्डिंगली थोड़ा सा चेंज करते हुए, थोड़ा सा मोल्ड करते हुए, थोड़ा सा लिबरल करते हुए लागू किया गया था। ये है पेसा एक्ट। तो बेसिकली देखो कि दिसंबर 1996 में दोनों सदनों ने पारित किया और 24 दिसंबर को राष्ट्रपति की जो सहमति है वह मिल गई 1996 में, और जो पेसा विधेयक था वह एक्ट बन गया, अधिनियम बन गया। अधिनियम कैसे बनेगा? जब दोनों सदनों के द्वारा कोई एक बिल या जो विधेयक है उसको पारित कर दिया जाए और उसके बाद जब राष्ट्रपति की अनुमति के लिए भेजा जाता है, उनकी सहमति के उनके लिए हस्ताक्षर के लिए भेजा, जिस दिन से वह हस्ताक्षर कर देंगे उस दिन से वह लागू हो गया, प्रभावी हो गया। ठीक वैसे ही जैसे कि 24 अप्रैल 1993 को जो आपका पंचायती जो अधिनियम है वह लागू हुआ था, ठीक है। और हम उस दिन पंचायती राज दिवस भी सेलिब्रेट करते हैं। पेसा अधिनियम के द्वारा जो ग्राम सभा और panchayat है उनको शक्तियां प्रदान की गई। अच्छा, मैं आपको एक पॉइंट बताती हूं, आप जानते हैं इसका मेन उद्देश्य क्या था? मेन उद्देश्य था बच्चों कि जो अनुसूचित क्षेत्र है ना, एक तो उनकी जो भी ऐसे क्षेत्र है उनकी भागीदारी को ज्यादा स्वायत्तता, उनकी भागीदारी बढ़ाना और उनको ज्यादा स्वायत्तता देना, ठीक है। उनको क्या करना, ज्यादा जो स्वायत्तता है वह प्रदान करना, ये इसका मेन उद्देश्य था। जैसे कि भूमि अधिग्रहण है, पुनर्वास है, विस्थापित व्यक्तियों के पुनर्वास में अनिवार्य परामर्श का अधिकार, ठीक है, अनिवार्य रूप से जो परामर्श का अधिकार है ये ग्राम सभा और पंचायतों को प्राप्त है, इसमें बाकी जगह नहीं प्राप्त लेकिन इसको प्राप्त है। एक उचित स्तर पर पंचायतों को लघु जल निकायों की योजना व प्रबंधन का कार्य भी सौंपा गया। एक उचित स्तर पर ग्राम सभा व पंचायतों को खान और जो खनिज है उसके लिए लाइसेंस, पट्टा, रियायतें देने के लिए अनिवार्य सिफारिश है। अनिवार्य, ये नहीं कि मानी जा रही है या नहीं, अरे भाई बाइंडिंग होगी, अनिवार्य सिफारिश है, ठीक है। और मादक द्रव्यों की बिक्री, खपत को विनियमित करने का अधिकार, लघु वनोपज का स्वामित्व प्रदान करना, ये सारी चीजें थोड़ा सा पढ़ लेना बच्चों, बार बार, दो तीन बार तो एटलीस्ट फ्रेंड्स आपको पढ़ना ही है, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ ये पेसा एक्ट है। इसका महत्व क्या था? महत्व ये था कि आदिवासी क्षेत्रों में अलगाव की जो भावना है वह कम हो, क्योंकि उन्हें लगेगा अच्छा यहाँ पर ये एक्ट है, हमारे यहाँ ये एक्ट नहीं है। एक्ट लागू हो गया, कुछ हमने उसमें ज्यादा सुविधाएं दे दी, ज्यादा स्वायत्तता दे दी, ज्यादा अधिकार दे दिए, बट ठीक है। तो एक तरह से एक जो अलगाव था उस चीज को कम किया जाए कि इनके यहाँ पहले अपनी एक व्यवस्था थी कि स्थानीय स्तर पर कैसे मुद्दों को सुलझाना है। मान लीजिए कहीं पर गोरखा परिषद बनी हुई है दार्जिलिंग में या फिर कहीं, तो वहां पर ये पंचायतों का एक्ट लागू ही नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि वहां पर ऑलरेडी कुछ ना कुछ अस्तित्व में है वैधानिक रूप से। तो यहाँ पर पेसा अधिनियम क्या है कि जो भी आदिवासी क्षेत्र है उसमें अलगाव की भावना को कम करेगा।
और इससे सार्वजनिक आबादी में जो गरीबी पलायन है वह भी कम होगा। प्राकृतिक संसाधनों का जो नियंत्रण प्रबंधन है इससे आजीविका में सुधार होगा। जनजातीय आबादी के शोषण में कमी आएगी। अब देखना इसको क्वेश्चन कैसे आएगा वह देखना। ग्रामीण हाट बाजारों का प्रबंधन करने में सक्षम होगा। भूमि के अवैध हस्तांतरण पर रोक लगेगी। पेसा अधिनियम जनजातियों में रीति रिवाज और जनजातीय आबादी की सांस्कृतिक पहचान और विरासत को संरक्षित करेगा। ज्यादातर हम देखेंगे कि आखिर जो आदिवासी है या फिर इनकी मेन मेन कंसर्न ये होता है कि हमारा कल्चर, हमारी बोली, सारी चीजें क्यों नहीं मुख्य धारा में शामिल हो पाते हैं। ठीक है, आओ एक क्वेश्चन देखते हैं। देखो ये क्वेश्चन पूछा गया था, आ गया, ये रहा क्वेश्चन। ठीक है, पेसा एक्ट पढ़ो जरा क्वेश्चन को, क्वेश्चन को पढ़ो जरा क्या कह रहा है। 2013 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि सरकार ने 1996 में जो अनुसूचित क्षेत्रों में panchayat का जो विस्तार किया था, ये जो अधिनियम बनाया, कौन सा एक उद्देश्य के रूप में, आधे बच्चों ने तो ये नहीं पढ़ा होगा, कौन सा एक उद्देश्य के रूप में नहीं पहचाना गया है, नहीं भी पढ़ लो आपके लिए लिखा हुआ है, नहीं। थर्टीन का क्वेश्चन आप देखो, स्वशासन प्रदान करने का अधिकार, पारंपरिक अधिकारों को मान्यता देना, जनजातीय क्षेत्रों में स्वायत्त क्षेत्रों का निर्माण, आदिवासी लोगों को शोषण से मुक्त करना। अभी हमने जनजातीय पारंपरिक अधिकार रीति रिवाजों की बात कर ली, आदिवासी लोगों में शोषण से मुक्ति की बात कर ली। अब हम फंस गए, जानते हो कहाँ है? स्वशासन हमें उन्हें प्रदान कर रहे हैं या फिर हम जनजातीय क्षेत्रों में ऐसे स्वायत्त क्षेत्रों का निर्माण करना, स्वायत्त क्षेत्रों का निर्माण करना, तो उन्हें स्वशासन प्रदान करना ये तो बात सही है, लेकिन स्वायत्त क्षेत्रों का निर्माण थोड़ा सा कैसा लग रहा है आपको, सही लग रहा है या गलत, बताओ जरा। तो यहाँ पर देखो समटाइम्स क्या होता है कि हम हम दो चीजों तो आसानी से कर पाए, मान लीजिए किसी बच्चे ने नहीं किया तो वो नहीं भी कर पाया, फिर आप इस चीज का आंसर कैसे निकालोगे, आपको इसमें ज्यादा गलत क्या लग रहा बताओ जरा। तो मैं मेरी तरफ से मैं आपको ये दो ऑप्शंस देती हूँ, आप मुझे बता दो कि आखिर इन दोनों में से कौन सा एक आंसर होगा। याद रखना पूछा है कौन सा नहीं है, कौन सा नहीं है, पेसा एक्ट पढ़ना है आपको बच्चों, ठीक है। चलो तो यहाँ पर ग्राम सभा, त्रिस्तरीय पद्धति, सदस्य अध्यक्षों का चुनाव, सीटों का आरक्षण, राज्य निर्वाचन आयोग, संघीय क्षेत्र पर राज्य वित्त आयोग और छूट प्राप्त राज्य और पेसा एक्ट। पेसा एक्ट को समझ लिया, क्वेश्चन भी देख लिया। अब देखो बच्चों, वहां के अध्यक्ष और अगर हम सदस्यों की बात करें तो 2016 में एक क्वेश्चन जो है वह पूछा गया था यूपीएससी ने। यूपीएससी का क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से देखा करो यूपीएससी क्वेश्चंस को। panchayat सदस्य बनने के लिए किसी भी व्यक्ति की न्यूनतम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए। 18 वर्ष के लिए आप वोटिंग के लिए युग दे रहे हैं, ठीक है। अठारह वर्ष के लिए आप वोटिंग जो है आप उसका आपको राइट मिल जाता है हमारे यहाँ। इक्कीस वर्ष के जब आप होते हैं, ठीक है, panchayat सदस्य की बात हो रही है, न्यूनतम आयु 25 वर्ष नहीं है, याद रखना, न्यूनतम आयु सदस्य बनने के लिए यहाँ पर 21 वर्ष तय की गई है। वोटिंग की आयु डेफिनेटली 18 वर्ष है। और अगर यहाँ पर ग्राम सभा लिखा होता तब ग्राम सभा के सदस्य बनने के लिए तो 18 वर्ष है, ग्राम सभा का सदस्य है ना वो तो 18 वर्ष लिखा है, कोई भी वयस्क व्यक्ति जो वोटिंग कर सकता है। समय पूर्ण विघटन के बाद पुनर्गठित panchayat केवल शेष अवधि के लिए बनी रहती है। ये क्या कहा गया है इस बात में? देखो पंचायतों का जो चुनाव, एक तरह से हम पंचायतों की अवधि की यहाँ पर बात कर रहे हैं। दो बातें आपसे यहाँ पर पूछी गई हैं। देखो बच्चों, पंचायतों की जो अवधि है वह कितनी होगी? पांच वर्ष होगी। इनका जो टर्म है, पंचायतों की जो अवधि है, ठीक है, पांच वर्ष के लिए। ऐसा थोड़ी है लेकिन कि पांच वर्ष के लिए निर्धारित कर दिए तो इससे पहले विघटन नहीं हो सकता। हो सकता है, राज्य चाहे तो कर सकता है, कोई प्रॉब्लम है तो हो सकती है। तो पांच वर्ष के पहले अगर डिसॉल्व हो गया, विघटन हो गया, तब ऐसी स्थिति में क्या होगा? याद रखना बच्चों, ऐसी स्थिति में छह माह के अंदर, विद इन सिक्स मंथ, छह माह के अंदर दोबारा चुनाव कराने चाहिए, इससे ज्यादा की अवधि नहीं होगी। ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी यूपीएससी ने पूछा हुआ है कि कितने समय तक रुका जा सकता है, केवल सिक्स मंथ तक रुका जा सकता है, इसके बाद दोबारा जो चुनाव है उसको कराना अनिवार्य है। अनिवार्य शब्द लिखा हुआ है, ध्यान रखना, इसको कराना क्या है बच्चों, अनिवार्य है। साथ ही देखो, मान लीजिए तीन साल के बाद विघटन हुआ, तो अब आगे क्या जो चुनाव हुआ ना वो दो वर्ष के लिए होगा। तो यहाँ पर जो शेष अवधि लिखा हुआ है ना कि समय पूर्व अगर विघटन किया गया है तो जो पुनर्गठित panchayat है वह केवल शेष अवधि के लिए बनी रहेगी। ये ये सही है, ये सही है, पहला गलत है। आंसर आपका क्या होगा? आया समझ में? आगे समझ में? चलो अच्छा, मैंने आपको बताया बच्चों कि ग्यारहवीं अनुसूची जो है इसमें जोड़ी गई, अभी तक हम इसी की चर्चा कर रहे हैं, ध्यान रखना। ग्यारहवीं अनुसूची जो है वह जोड़ी गई। अब हम ये देखते हैं कि आखिर ये जो ग्यारहवीं अनुसूची है इसमें कौन कौन से विषय लिखे गए हैं, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो ग्यारहवीं अनुसूची के विषयों को हम पढ़ लेते हैं। तो कुछ मुख्य विषयों की मैं बात करती हूँ, एनसीईआरटी का स्क्रीनशॉट है ये। कृषि, कृषि का जो विषय है ये ग्यारहवीं अनुसूची में है, मतलब कृषि को लेकर जो नियम बनाने का अधिकार है वह पंचायतों के पास है, ठीक है। लघु सिंचाई, जल प्रबंधन करना, जल संचय का विकास करना, लघु उद्योग, खाद्य प्रसंस्करण जो फूड प्रोसेसिंग जो भी उद्योग है वो भी इसमें शामिल होंगे।
ग्रामीण आवास, पेयजल की व्यवस्था, देखो जल प्रबंधन भी और पेयजल की व्यवस्था भी, ग्रामीण आवास भी, सड़क, पुलिया, ग्रामीण विद्युतीकरण, है ना, ग्रामीण विद्युतीकरण, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम, शिक्षा प्राथमिक और मध्य स्तर की। अब यहाँ पर याद रखना कि अगर यहाँ पर ये आ जाए कि उच्च स्तर की शिक्षा, तो उच्च स्तर की जो शिक्षा है ये इसमें शामिल नहीं है। प्राथमिक और माध्यमिक जो शिक्षा है वो यहाँ पर ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची में उन विषयों को रखा गया है जिन पर नियम बनाने का जो अधिकार है वह पंचायतों को है, ठीक है। चलिए, तकनीकी प्रशिक्षण, व्यवसायिक शिक्षा देना, शिक्षा, अच्छा ये तो हो गया। वयस्क और अनौपचारिक शिक्षा है, पुस्तकालय की व्यवस्था है, सांस्कृतिक गतिविधियां है, बाजार और मेला, स्वास्थ्य और साफ सफाई जिसमें कि अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र, डिस्पेंसरी शामिल है, परिवार नियोजन, महिला व बाल विकास, सामाजिक कल्याण, कमजोर तबके का कल्याण, खासकर अनुसूचित जाति, जनजाति और सार्वजनिक वितरण प्रणाली। तो यहाँ पर आपको पीडीएस भी दिख रहा है, यहाँ पर आपको फूड प्रोसेसिंग भी दिख रहा है, यहाँ पर आपको पानी की व्यवस्था, सड़क व्यवस्था, मतलब हो गए ना एक तरीके से लोकल अफेयर्स ही तो है। लोकल अफेयर्स मतलब स्थानीय मुद्दों को टैकल करने के लिए स्थानीय लोगों के द्वारा जो government अपनी चुनी गई है, तो यहाँ पर वो इस पर डिसीजंस लेगी। जो मैंने आपको उनतीस विषय बताए हैं, अब उनतीस विषयों में से है ना टोटल जो है वह उनतीस विषय है, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने आपको बता दिए। आगे देखो बच्चों, आर्टिकल 243 छह का क्या, आ, क्या कहता है, ये इंपॉर्टेंट है। पंचायतों की शक्ति, प्राधिकार और उत्तरदायित्व किसी प्रदेश की विधायिका कानून बनाकर ग्यारहवीं अनुसूची में दर्ज मामलों में पंचायतों को ऐसी शक्ति और प्राधिकार प्रदान कर सकती है। तो यहाँ पर ये जो लिस्ट बनाई हुई है ना, ये लिस्ट किसकी बनाई हुई है, तो ये राज्य सरकार की लिस्ट बनाई हुई है। तो यहाँ पर क्या है, जो स्टेट government है ना, किसी भी प्रदेश की विधायिका जो है वह कानून बनाकर अपने अकॉर्डिंगली जो यहाँ पर ये जो दर्ज मामले हैं उस पर कार्य करेगी और शक्ति हस्तांतरण करेगी। ठीक है, क्लियर है। अच्छा देखो, अब एक और पॉइंट, आर्टिकल 243 से लेके आर्टिकल 243 ओ तक 73 अमेंडमेंट में जोड़ा गया और इसमें पंचायतों की बात की गई। आखिर इन अनुच्छेदों में लिखा क्या है, सारे आपको बच्चों याद करने हैं, ठीक है, अच्छे से याद करने हैं। 243 में तो दी गई है परिभाषाएं, परिभाषाएं क्या होंगी ग्राम सभा की एंड बाकी सबकी। तो यहाँ पर 243 में मान लीजिए पंचायतों की और इन सबकी डेफिनेशंस दी गई, परिभाषा दी गई। 243 का में कहा गया या 243 ए में कहा गया है कि ग्राम सभा, अच्छा माफ कीजिएगा, यहाँ पर पंचायतों की परिभाषा ग्राम सभा के लिए 243 का या फिर 243 ए, दोनों में से कुछ भी आप देख लीजिएगा, क्योंकि हिंदी या इंग्लिश दोनों में आपको पढ़ना होता है, है ना। तो ग्राम सभा की बात की गई है 243 ए में, बी में कहा गया है ग्राम पंचायतों का गठन, ठीक है। 243 सी में कहा गया है पंचायतों की संरचना, फिर आरक्षण की बात की गई है डी में, और ई में कहा गया है कार्यकाल क्या होगा, एफ में कहा गया है सदस्यों के लिए अयोग्यताएं, ठीक है। अब देखो याद करने का तरीका एक मैं बताती हूँ।
मैंने चार वर्ड याद कर लिए। अब ये तो आपको पता है ना कि आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक पंचायतों के लिए जो अनुच्छेद है उसमें व्यवस्थाएं की गई हैं, ठीक है, आप इस चीज को समझ गए, याद है आपको। उसके बाद आपको ये एबीसीडी वाला जो कॉन्सेप्ट है वह कैसे याद करना होगा कि मान लीजिए एक ग्राम सभा है, चलो छोड़ देते हैं, एक ग्राम सभा है, हमें याद हो गया, बी सी डी ई है ना। तो यहां पर आपने ये चार कैसे याद किए? आपने जैसे गठन, सारी बातें पंचायतों की की गई नहीं, पंचायतों का गठन, पंचायतों की संरचना, आरक्षण या फिर कार्यकाल। तो गठन, संरचना, आरक्षण और कार्यकाल, आपने चार शब्द याद कर लिए कि सबसे पहले गठन की बात की गई है, फिर संरचना की बात की गई है, फिर उसके बाद आरक्षण की बात की गई, फिर कार्यकाल की बात की गई है। तो इस तरीके से आपको क्रम भी याद हो जाएंगे। तो क्रम के अकॉर्डिंगली भी आपको चीजें, आपको आर्टिकल इनके साथ साथ अपने आप याद होने लगेंगे, ठीक है। तो इनका क्रम याद कर लो, इनका क्रम याद अपने आप हो जाएगा, बी सी डी ई ऐसे करके। आधी चीजें तो सही तरीके से पढ़ने से ही याद हो जाती है, बस तरीका आपका सही हो पढ़ने का। 243 एफ क्या कहता है? सदस्य के लिए अयोग्यताएं। 243 जी क्या कहता है कि पंचायतों की शक्तियां, प्राधिकार और उत्तरदायित्व। अभी हमने क्या पढ़ा 243 छह या फिर जी में पंचायतों के पास जो शक्ति, जो अधिकार कहां से आएंगे, जो कि राज्य का विधानमंडल नियम बनाकर उनको प्रोवाइड करेगा, ठीक है। 243 एच क्या कहता है कि पंचायतों के द्वारा कर लगा। अब देखो टैक्स की बात की गई इसमें, जी बात कर रहा है 243 जो जी है ये बात कर रहा है कि भाई जो स्टेट government है वह राइट देगी पंचायतों, पंचायतों के अधिकारों की बात की गई। जी के बाद जब आप आओगे एच पे तो एच में टैक्स की बात की गई, एच में क्या बात की गई? टैक्स की बात की गई। आई में बात की गई वित्तीय स्थिति के पुनरावलोकन के लिए वित्त आयोग, देखो फिर वित्त आयोग की बात की गई, फिर अकाउंट की बात की गई, पंचायतों के लिए लेखाओं, ये जे में बात की गई। के में बात की गई कि निर्वाचन कैसे होगा, ठीक है, तो वित्त आयोग की बात की गई आई में और के में बात की गई निर्वाचन की। तो पहले वित्त है, बाद में चुनाव आयोग है राज्यों के लिए। एल में बात की गई कि संघ राज्य क्षेत्रों में कैसे लागू होगा, तो संघ राज्य क्षेत्रों में राष्ट्रपति की सहमति से राष्ट्रपति अगर चाहे तो उसमें संशोधन करके अपने अकॉर्डिंगली चीजों को कर सकते हैं। एम में बात की गई कि इसमें कुछ क्षेत्रों में लागू ना होना, अब जिन क्षेत्रों में लागू नहीं था उनके लिए पेसा एक्ट है, है ना, पेसा एक्ट है ना, पढ़ लिया हमने। एन में बात की गई कि जो विधियां हैं उसमें पंचायतों का विद, विद्यमान विधियों और पंचायतों का बना रहना एन में शामिल है। ओ में शामिल है निर्वाचन संबंधी जो मामले हैं उसमें न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं होगा। याद रखना बच्चों की 243 जो ओ है इसमें लास्ट में सबसे शुरू, तो सबसे शुरू कहा गया है ग्राम सभा, सबसे लास्ट में कहा गया कि न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं होगा। अब न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं होगा तब अगर किसी तरह के मुद्दे हैं पंचायतों के तो वो कैसे सॉल्व सॉल्व होंगे? ग्राम panchayat का मुद्दा न्यायालय में नहीं सुना जाएगा। हाँ, न्यायालय जो है आप देखेंगे समय समय को डिसीजन से ऐसे दे सकती है।
लेकिन आप देखेंगे कि 243 ओ में यह कहा गया है कि अगर निर्वाचन का कोई मुद्दा है, ठीक है, अगर निर्वाचन का कोई मुद्दा है तब राज्य सरकार, राज्य विधानमंडल किसी अधिकारी की नियुक्ति कर देगा कि भैया आप जाओ और चीज को ठीक कर दो, या फिर इस तरह की समिति बनाने का जो अधिकार है, इस तरह के जो मुद्दे सुलझाने का अधिकार वह स्टेट government के पास है। न्यायालय के हस्तक्षेप पर इसमें जो रोक है वह लगाई गई है। और ऐसा कहता है 243 ओ। सबसे लास्ट, सबसे शुरू में ग्राम सभा की बात की गई। ग्राम सभा के बाद हमने चार आर्टिकल ऐसे तैयार कर लिए कि गठन, संरचना, आरक्षण और अवधि, ठीक है, कार्यकाल। तो ये चार बातें यहाँ याद कर ली। वित्त और चुनाव, पहले वित्त आयोग है फिर चुनाव वाली बात है, ठीक है, तो आप ऐसे याद कर लो। तो टैक्स की बात एच में की गई, जी में बात की गई, शक्तियां और अधिकार इनके क्या होंगे, राज्य ट्रांसफर करेगा, और लास्ट क्या बात करता है, निर्वाचन संबंधी मामलों पर न्यायालय का जो हस्तक्षेप है उसमें रोक लगाने का जो प्रावधान है वह किया गया है, ठीक है। कुछ कुछ याद हुआ, चलो बाकी से कर लेना रिविजन, ठीक है, दो तीन बार पढ़ोगे ना याद हो जाएगा। क्लियर है? अच्छा, सारी मुख्य, एक और पॉइंट बच्चों, एक और पॉइंट देखो, किया क्या गया है कि 73 की जो विशेषताएं अब तक हमने डिस्कस की हैं उसको दो भागों में बांटा गया है, दो भागों में बांटा गया। अब यूपीएससी ने यहां से भी एक क्वेश्चन जो पूछा था उस वजह से मुझे ये आपको एक्सप्लेन करना होगा। जानते यूपीएससी ने ये पूछा, देखो किया क्या गया कि कुछ प्रावधान ऐसे हैं कि जिसमें ये कहा गया कि देखो ये तो आप लागू कर ही लो, जैसे पांच वर्ष में आप चुनाव कराओ ही, राज्य वित्त आयोग है चुनाव और राज्य निर्वाचन आयोग है, इसकी व्यवस्था भी आप करो, मतलब जो इंपॉर्टेंट है ना, जो अनिवार्य है वो तो सभी के लिए समान होंगे, सभी के लिए समान होंगे, ठीक है। तो कुछ ऐसी व्यवस्थाएं होंगी जो कि सभी के लिए अनिवार्य है और कुछ ऐसी व्यवस्थाएं जो कि स्वैच्छिक हैं। राज्य को अगर ये लगता है कि उसके यहाँ की जो स्थानीय सरकार है वह अभी उस योग्य नहीं है, तब राज्य ऐसे विषयों को उन्हें हस्तांतरण नहीं करेगा, अपने ही पास रखेगा। तो ये हो गए स्वैच्छिक। तो यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा, मान लीजिए चार विषय लिख दिए और उसमें ये पूछ दिया कि इसमें कौन सा एक अनिवार्य प्रावधान नहीं है, स्वैच्छिक है, समझे? तो यहां पर ये जो विशेषताएं अब तक हम देख रहे थे ना, दो भागों में बच्चों बांट दिया, एक अनिवार्य, दूसरा स्वैच्छिक। स्वैच्छिक में ऐसे प्रावधान आएंगे कि राज्य की इच्छा पर निर्भर है कि वह किन अधिकारों को पंचायतों को देगा, ठीक है। अनिवार्य में यह है कि जो चीजें लिखी है वो तो मैंडेटरी है, वो तो करो ही करो। स्वैच्छिक की बात पहले कर लेते हैं। केंद्र और राज्य विधानसभाओं के सदस्यों को मतदान का अधिकार देना, panchayati raj संस्थाओं को कर शुल्क के संबंध में वित्तीय अधिकार कितने देना है कितने नहीं देना है, पंचायतों को स्वायत्त निकाय बनाने का प्रयास किया जाए, ठीक है। तो यहां पर मतदान वाली बात हो गई, कर या शुल्क की बात हो गई, वित्तीय अधिकार, स्वायत्त निकाय की बात हो गई। ये कुछ ऐसे पॉइंट है जो कि स्वैच्छिक है। अगर राज्य को ऐसा लग रहा है कि जो स्थानीय सरकार है वो उतनी कैपेबल नहीं है टैक्स कलेक्शन को लेकर या फिर बाकी ऑटोनॉमी को लेकर, तो ठीक है भाई बाद में दे देना, पर ये तो अनिवार्य है। अब देखो अनिवार्य में क्या क्या आएगा। अनिवार्य में आएगा कि ग्राम सभाएं आपको करनी है। ग्राम सभा की बात सबसे पहले आर्टिकल में की गई 243 है ना, एबीसीडी शुरू भी नहीं हुआ, 243 में बात की गई, आ सॉरी 243 ए में बच्चों।
एक बार फिर से मैं आपको बता देती हूँ, मैं खुद ही कंफ्यूज हो गई, आ जाओ। 243 में परिभाषाएं हैं, अच्छा 243 में ए में ग्राम सभाएं हैं, ठीक है। 243 में परिभाषाएं हैं, 243 ए में, ए में ग्राम सभा की बात की गई। आप लोग भी खुश होते होंगे, चलो मैडम भूल गई। चलिए आइए आगे देखते हैं। अब देखो बच्चों, ग्राम सभाओं का गठन है ना, ये क्या है, ये अनिवार्य बात हो गई। आओ मैं यहाँ पर लिख देती हूँ आर्टिकल 243 ए। जिला, ब्लॉक और ग्राम स्तर पर, अब ये जो थ्री टायर था ना बच्चों, हमने जो थ्री टायर संरचना की बार बार बात की, और तीनों स्तर पर सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रीति से होगा। और जब हम अध्यक्ष की बात करेंगे तो ग्राम panchayat में तो प्रत्यक्ष रीति से होगा, लेकिन मध्यवर्ती या जनपद panchayat और जिला स्तर पर जो अध्यक्ष होंगे उनका चुनाव अप्रत्यक्ष तरीके से होगा। अध्यक्षों की बात कर रही हूँ, सदस्यों का तो तीनों स्तर पर प्रत्यक्ष रूप से होगा। सभी पद सभी स्तरों पर प्रत्यक्ष चुनाव के द्वारा भरे जाएंगे सभी पद। पंचायती राज संस्थाओं का चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष होगी। अब देखो न्यूनतम आयु 21 वर्ष होगी, आप ये नहीं कर सकता कि कोई राज्य जो है वो स्वैच्छिक में डला हुआ है ना कि आप 18 वर्ष में ही दे दो या फिर आप 25 वर्ष तक रोको। जिला एवं प्रखंड स्तर पर अध्यक्ष का पद आप प्रत्यक्ष निर्वाचन द्वारा, जहां पर अब देखो ये ये दो लाइन आपको कॉन्ट्राडिक्टरी लग सकती हैं, ये दोनों ही लाइन यूपीएससी पूछ चुका है। लगभग सभी पद सभी स्तरों पर प्रत्यक्ष चुनाव द्वारा भरे जाएंगे। अब आप सोचोगे सभी पद लिखा है तो अध्यक्ष का भी पद लिखा होगा। अगली बात क्या लिखी है इसको भी तो पढ़ लो। जिला व प्रखंड, यही बात होती है कि आप बहुत ध्यान से पढ़ो। देखो बहुत ध्यान से पढ़ोगे, सिस्टमेटिकली पढ़ोगे, आपकी राहें ज्यादा आसान होगी, ज्यादा याद रहेगा बच्चों आपको। जिला और प्रखंड स्तर पर अध्यक्ष का पद आप प्रत्यक्ष निर्वाचन के द्वारा भरा जाना चाहिए, ठीक है। पंचायतों में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजातियों के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में और महिलाओं के लिए एक तिहाई, तो जनसंख्या के अनुपात में आरक्षण एससी एसटी को दिया जाएगा, महिलाओं के लिए आरक्षण एक तिहाई, एक तिहाई पहले ही निर्धारित है कि तैंतीस परसेंट सीटें आप साइड कर दो, ठीक है। पंचायती राज संस्थाओं के चुनाव कराने के लिए राज्य में राज्य चुनाव आयोग होगा, ये मैंडेटरी है, ठीक है। कार्यकाल जो है पांच वर्ष का होगा, लेकिन अगर इसके पहले भंग कर दिया जाए तो छह महीने के भीतर विद इन सिक्स मंथ आपको फिर से इलेक्शन जो है वह करवाने ही होंगे। छह माह से ज्यादा का समय आप नहीं ले सकते बीच में, ठीक है। प्रत्येक पांच वर्ष में राज्य में एक राज्य वित्त आयोग, तो राज्य वित्त आयोग, चुनाव आयोग, आरक्षण, मतलब जो जो मुख्य मुख्य बातें हैं वो सारी कैसी होंगी बच्चों, वो सभी अनिवार्य प्रावधान है। स्वैच्छिक में तो मतदान की बात की गई, कर शुल्क की बात की गई, स्वायत्तता कितनी देनी इसकी बात की गई। आया समझ में? क्लियर हुआ नहीं हुआ पहले ये बताओ। चलिए हो गया, चलिए अच्छी बात है, सुन लिया मैंने, ओके। क्वेश्चन देख ले एक, सेवेंटी थर्ड अधिनियम 1992, जिसका उद्देश्य देश में पंचायती राज संस्थाओं को बढ़ावा देना है, निम्न में से किसके लिए प्रदान करता है? क्या जिला योजना समितियों के गठन की बात करता है, सभी panchayat चुनाव के लिए राज्य निर्वाचन आयोग की बात करता है, राज्य वित्त आयोग की स्थापना का प्रावधान करता है? अभी तक हमने सब पढ़ लिया, कहीं पर आपने जिला योजना समिति सुनी? जिला योजना समिति जैसा कुछ सुना है अभी तक? सभी panchayat की राज्य चुनाव आयोग, वित्त आयोग, ये तो अनिवार्य प्रावधान में जस्ट हमने पढ़ा, तब आंसर क्या होगा इसका? बस इसी तरीके से हमें सारी चीजें पढ़नी है, ठीक है। चलो तो सेवेंटी थर्ड हमारा कंप्लीट हो गया भाई। अब सेवेंटी फोर जो है वो बड़ा ही शॉर्ट है, क्योंकि सेवेंटी थर्ड की आधी बातें जो है वो उस पर लागू होंगी। तो हमने विकास समितियों की बात की, सेवेंटी थ्री संशोधन जो था इसकी हमने मुख्य सारी जो विशेषताएं हैं वह भी हमने देख ली, और ये जो महत्व और विशेषताएं हैं इसमें हमने ये भी देखा बच्चों कि इसे दो तरीके से, कुछ ऐसे प्रावधान हैं जो कि अनिवार्य होंगे और कुछ ऐसे प्रावधान हैं जो कि स्वैच्छिक होंगे, ठीक है, क्लियर है। ग्यारहवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची के जो उनतीस विषय है इसकी हमने लिस्ट देख ली। जो उनतीस विषय है इसकी लिस्ट आपको याद करनी है, इसकी लिस्ट आपको याद करना है। मैं इसको होमवर्क लिख देती हूँ, कर लोगे? करना पड़ेगा, है ना। 96 का पेसा एक्ट हो गया, पेसा एक्ट के साथ हमने एक यूपीएससी का पीवाईक्यू भी देखा, कैसे क्वेश्चन आया हुआ है, और 243 से 2 ये भी आपका होमवर्क है, ये भी आपको याद करना है। बाकी मैंने आपको थोड़ी सी कुछ ट्रिक बताई है ना, कि आप देखो ट्रिक व्रिक कुछ नहीं होता, मुझे मतलब ऐसा लगता नहीं कि बहुत ज्यादा पर्सनल लेवल पर भी कि, कि ट्रिक कुछ काम करेगी। मान लो आपने कोई ट्रिक याद करी, और मैं कई बार कुछ चीजों को ऐसे याद कर चुकी हूँ, फिर ट्रिक ही भूल गए, ट्रिक भूल गए तब उसका क्या मतलब? अच्छा है चीजों को सीधा सीधा याद कर लो। आप उसमें एक थोड़ा सा लॉजिक बस यही लगा सकते हो कि मैंने कहा कि आपने एबीसीडी याद कर ली, आपने क्रम से चीजों को याद कर लिया, बस वही ट्रिक है कि आपने चार पॉइंट्स याद कर ली कि अच्छा पहले गठन की बात की गई मान लीजिए, फिर कार्यकाल की बात की गई, सो आपने सीरियस एक सीक्वेंस वाइज आपने चीजों को सीरियल वाइज याद कर लिया। तो ट्रिक मान लीजिए आपने कोई बहुत ट्रिक बना ली और ट्रिक ही बाद में भूल गए, तब उसका क्या ही मतलब है। तो ट्रिक उतना काम नहीं करता, याद रखना। ट्रिक बहुत कम जगह काम कर सकता है, बहुत कम जगह। मुश्किल से मुझे लगता है कि जब कोई 500 टॉपिक पढ़ोगे तब जाके आपको कहीं एक या दो जगह कोई ऐसी ट्रिक मिल जाए जो कि आप ना भूलो, अदरवाइज तो बच्चों ट्रिक का कोई वो नहीं है। खैर आपके अपने एक्सपीरियंस हो सकते हैं, जरूरी नहीं है जो मैं कह रही हूँ वही सच है। अब हम चलते हैं सेवेंटी थर्ड के बाद सेवेंटी फोर अमेंडमेंट है ना, तो चौहत्तरवां संविधान संशोधन ये किससे संबंधित है? नगर पालिकाओं से संबंधित है। सेवेंटी फोर संविधान संशोधन में एक शब्द लिखा है जो कि है nagar palika म्युनिसिपैलिटीज।
नगर पालिकाओं के प्रावधान की बात की गई है, ठीक है। कुछ विशेषताएं हैं, सारी विशेषताएं हम देखेंगे, कुछ चीजों को छोड़ दिया जाए तो सेवेंटी थर्ड की तरह ही है। बारहवीं अनुसूची देखनी है और ये आर्टिकल्स हमें देखने हैं, ठीक है। बारहवीं अनुसूची और ये जो आर्टिकल्स है ये हमें देखने हैं। चलिए क्लियर हुआ सेवेंटी थर्ड पूरा, एकदम याद कर लेना बच्चों, एकदम याद कर लेना। चलिए तो मैं पहले कुछ मेन पॉइंट्स आपको लिखवाती हूँ, कुछ चीजें लिखते हैं हम, ज्यादा क्लियर हो जाता है लिखने से। नगर निगम, एक मिनट, मैंने यहाँ पर क्या लिख दिया, nagar palika लिख दिया। चलिए नगर निगम ही लिख देती हूँ, ज्यादा एग्जैक्ट टर्म है, नगर निगम, ठीक है। चलो नगर निगम। अब स्थानीय स्तर पर केवल गांव थोड़ी होंगे, शहर भी तो होंगे ना, तो यहाँ पर नगर निगम लिखा हुआ है, म्युनिसिपैलिटीज। अब देखो बच्चों, मेन इसके प्रोविजन क्या है उसको हम समझते हैं। सबसे फर्स्ट देखो कि इसमें ये जो 74 अमेंडमेंट है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन, इसमें शहरी स्थानीय निकाय की बात की गई, गांव की बात नहीं की गई। गांव की बात सेवेंटी थर्ड में हो चुकी है, अब गांव को भूल जाओ, शहरों को याद रखो। शहरी स्थानीय निकाय की बात की गई, मतलब शहरों के स्तर पर एक ऐसी सरकार होगी जिसे हम local government कह सकते हैं, जो कि शहर के लोगों के द्वारा ही चुनी गई होगी, ठीक है। तो शहर के जो अफेयर्स है, शहर के जो मुद्दे हैं, उन सभी को देखने के लिए एक आपके पास क्या होगी, एक तरीके से शहरी स्थानीय शासन होगी। क्लियर है? तो यहाँ पर राज्य सरकार के द्वारा बेसिकली चीजों को निर्धारित किया जाएगा। देखो बच्चों, आठ प्रकार की जो शहरी स्थानीय तरीके हैं वह निर्धारित किए गए हैं। ये तरीके क्या है उनको हम देख लेते हैं। आठ प्रकार की शहरी स्थानीय निकाय तो हमने बोल दिया, लेकिन देखो कुछ शहर बड़े भी हो सकते हैं, कुछ शहर छोटे भी हो सकते हैं, कुछ महानगर भी हो सकते हैं, कुछ हो सकते हैं जो कि गांव नहीं है, है ना, गांव नहीं है लेकिन वो बड़े शहर भी नहीं है, तो उसमें भी एक तरीके हो सकते हैं ना कई कई। तो यहाँ पर क्या है कि आठ तरीके के शहरी स्थानीय निकायों की बात यहाँ पर की गई, ठीक है। आठ प्रकार के, आठ प्रकार के अनुच्छेद और ग्यारहवीं अनुसूची एंड बाकी सारी चीजें पहले बता चुकी हूं, वो सारी चीजें यहां लिख लेना। आठ प्रकार के शहरी निकायों की बात की गई, ठीक है। सबसे फर्स्ट तो देखो nagar palika, nagar palika परिषद है, nagar palika निगम है। थर्ड हम देखेंगे कि कुछ अधिसूचित क्षेत्र समिति है, अधिसूचित क्षेत्र समिति, कुछ शहरी क्षेत्र समिति है, शहरी क्षेत्र समिति। पांचवा है कि कुछ छावनी बोर्ड है, जैसे सैनिक छावनी टाइप के है ना, छावनी बोर्ड है, इन सब के लिए अलग अलग कुछ कुछ प्रावधान है। छठा है आपका कि शहरी क्षेत्र समिति, अच्छा शहरी क्षेत्र समिति यहाँ पर हो गया, एक आपका होगा छावनी बोर्ड हो गया। पत्तन न्यास, पत्तन न्यास का मतलब क्या है? पत्तन न्यास का मतलब है जैसे कि जो बंदरगाह के आसपास का जो क्षेत्र है, बंदरगाह के आसपास का जो क्षेत्र है उस पर किस तरीके से जो काम है, डेवलपमेंट है वह होगा, उसके लिए काम करना है ना। फिर बच्चों कुछ विशेष उद्देश्य के लिए भी होती है कि विशेष उद्देश्य के लिए कोई एजेंसी जो है वह गठित कर दी गई। तो इस तरीके से आ, हम देखेंगे कि आठ तरह के जो स्थानीय निकाय हैं उनकी व्यवस्था की गई है। और साथ ही साथ एक बात और आप याद रख लो कि बेसिकली जो 74 अमेंडमेंट है ना बच्चों 1992, जिसमें संवैधानिक दर्जा मिला स्थानीय शहरी स्थानीय शासन को, तो इसमें तीन मंत्रालय हैं। एक तो आवास और शहरी मामलों का मंत्रालय है, एक रक्षा मंत्रालय है जो कि इस तरह के छावनी बोर्ड के लिए डिसीजंस लेगा, ठीक है, छावनी जिस जो कि आपके कंटोनमेंट बोर्ड के मामले में रक्षा मंत्रालय है, और संघीय मामले में गृह मंत्रालय है। तो अगर संघ क्षेत्र में जो संघीय मामलों में हमने देखा कि panchayat की व्यवस्था राष्ट्रपति की सहमति राष्ट्रपति के बाद राष्ट्रपति के अकॉर्डिंगली होगी, वैसे ही यहाँ पर भी अगर संघीय जो क्षेत्र है, अगर वह आ, नगर है, अगर वहां पर म्युनिसिपैलिटीज का प्रावधान लागू होगा तब वहां पर भी संघीय क्षेत्रों में राष्ट्रपति जो है वह देखेंगे, ठीक है। बाकी जगह पर बाकी जो शहर है वहां पे आवास और शहरी मामलों का जो मंत्रालय है वह यहाँ पर डिसीजन लेगा। अब हम कुछ विकास की बात कर ले कि आखिर जो शुरुआत है वह कैसी हुई हुई थी। जैसे राजस्थान के नागौर से हमने देखा बच्चों कि वहां पर जवाहरलाल नेहरू के द्वारा शुरू किया गया था पंचायतों को, उद्घाटन किया गया था। अब ऐसे ही पहला नगर निगम, कुछ फैक्ट मैं आपको बताती हूँ। मद्रास में पहला जो निगम, नगर निगम, पहला नगर निगम, और ये बहुत पहले हुआ था, जानते हो कब? 1688 की बात है। 1688 में पहला नगर नगर निगम जो है उसकी स्थापना मद्रास में की गई थी लोकल अफेयर्स को देखने के लिए। फिर इसके बाद 1726 में बंबई है, कलकत्ता है, 1726 में बंबई है, ठीक है, कलकत्ता है, यहाँ पर निगम की बात की गई। बेसिकली देखो 1870 में 1870 में जो लॉर्ड मेयो थे, है ना, इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ वित्त, एक तरीके से कुछ ऐसे वित्तीय प्रावधान किए गए थे, वित्त के स्तर पर कुछ ऐसे प्रावधान किए गए थे जो कि एक तरीके से कुछ स्थानीय स्वशासन को बढ़ावा दे रहे हैं। लेकिन फाइनली जब हम, हम 1882 में लॉर्ड रिपन की बात करेंगे, 1882 में जब हम लॉर्ड रिपन की बात करेंगे बच्चों, अठारह सौ बयासी में, तब इनके द्वारा जो local government है उसका लोकल बोर्ड का गठन अलग तरीके से किया गया, ठीक है, जिसे कि मुकामी बोर्ड कहा गया, जिसे कि मुकामी बोर्ड कहा गया। तो यहाँ पर स्थानीय सेम वही बात जो हमने पंचायतों में पढ़ी कि स्थानीय स्वशासन के जनक लॉर्ड रिपन को माना जाता है। इसके अलावा भी 1919 का जो एक्ट था और 1935 का जो एक्ट था, 1919 और 1935 का जो एक्ट था, इसमें कुछ प्रांतों को स्वायत्तता देने की जो बात है वह की गई थी, जो कि स्थानीय स्वशासन को बताता है, ठीक है। अब देखो कि जब हम 74 अमेंडमेंट की बात करेंगे, चौहत्तरवां संविधान संशोधन, छावनी बोर्ड एंड पत्तन न्यास, ये यहाँ ही लिख देती हूँ, इंपॉर्टेंट है। छावनी बोर्ड के बारे में रक्षा मंत्रालय डिसीजन लेगा, है ना, एंड आपका पत्तन न्यास है, बंदरगाह कह सकते हैं आप। चलो अब ये देखो बच्चों, 74 कब लागू हुआ था? 74, चौहत्तरवां संविधान संशोधन की अगर हम बात करें, ये प्रभावी 1 जून 1993 से हुआ था। 24 अप्रैल को पहले panchayat जो है वो प्रभावी हो चुका है ना। 1 जून 1993 से, उन्नीस सौ तिरानवे से चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो है वह पारित हुआ, ठीक है, और इसमें भाग 9 का को जोड़ा गया। पढ़ चुके ना हम पहले, भाग 9 का, इसको ऐड किया। अनुसूची 12 या 11, 12वीं अनुसूची, कितने विषय, 18 या 29? 18 विषय, 18 जो विषय है इसको जोड़ा गया। और यहां पर भाग 9 में जानते हो क्या लिख दिया था, nagar palika. ये मैंने पहले बता दिया कि यहां पर सॉरी नगर निगम, नगर निगम, पालिका नहीं, नगर निगम लिखा हुआ था, ठीक है। 18 विषय इनको दिए गए। अब देखो यहाँ पे संरचना इसकी क्या है, संरचना में सीधे वही है कि इसकी जो संरचना है वहां पर डायरेक्ट कुछ अन्य बातों की चर्चा हम यहाँ पर कर लें कि बच्चों जो ये nagar palika है ना, इनकी संरचना में हम देखेंगे कि जो सदस्य होंगे ना वो प्रत्यक्ष तरीके से चुने जाएंगे। शहरों को वार्ड में डिवाइड किया जाएगा, वार्ड में बांटा जाता है। ठीक वैसे ही जैसे भारत में अगर लोकसभा के चुनाव कराने हैं तो हमने निर्वाचन क्षेत्रों में जो है वह बांट दिया, और वैसे ही शहरों को वार्ड में बांटा जाता है, ठीक है, क्लियर है।
ऐसे ही नगर पालिकाओं को भी वार्ड में बांटा जाता है चुनाव के उद्देश्य से। पदों का आरक्षण यहाँ पर भी किया गया है। कार्यकाल की बात करेंगे तो कार्यकाल जो है यहाँ का पांच वर्ष है, वही बातें हैं सारी। कार्यकाल जो है यहाँ का है वह कैसा है, स्थानीय निकायों का कार्यकाल पांच वर्ष। विघटन हो जाए तो आपको विद इन सिक्स मंथ चुनाव कराना होगा। इसके अलावा कुछ मुख्य बातों में जैसे कि हमने राज्य वित्त आयोग की पहले बात की, तो वही राज्य राज्य वित्त आयोग जो पंचायतों के लिए व्यवस्था कर रहा था करों की और बाकी सिफारिश वो यहाँ पे भी करेगा। इसके अलावा जो राज्य का चुनाव आयोग है, जो व्यवस्था है वो पंचायतों के लिए कर रहा था, वो व्यवस्था वो चौहत्तर के अंतर्गत शहरी निकायों के लिए भी करेगा। क्लियर? तो यहाँ पर बच्चों ये नगर निगम की बात हो गई, समझ गए आप सभी? अच्छा, इसके दो और लिख लो पॉइंट्स। एक तो सातवां है जिसको कहा जाता है टाउनशिप, ठीक है, और आठवां है विशेष उद्देश्य के लिए गठित एजेंसी, विशेष उद्देश्य हेतु गठित एजेंसी, विशेष उद्देश्यों हेतु गठित एजेंसी। देखो एक करेक्शन और कर देती हूं कि nagar palika परिषद ना लिखे, हम पहला जो पॉइंट है वह नगर निगम लिख लेते हैं। आपके पास ये सुविधा नहीं होगी, आप इसको कट करके साइड में लिख लेना। इन दोनों में एक अंतर समझ लो। देखो नगर निगम जो है बच्चों ये तुलनात्मक रूप से बड़े शहरों के लिए होगा, nagar palika तुलनात्मक रूप से छोटे शहरों के लिए होगा, ठीक है। अगर कोई क्षेत्र ऐसा है जिसको एक तरीके से नोटिफाई एरिया जो है वह डिक्लेयर कर दिया गया है, तब इस तरीके के लिए अलग से इस तरह की समितियां होंगी, ठीक है। याद रखना, छावनी बोर्ड की हमने बात की थी कि अगर इस तरीके से कोई सैनिक छावनी या फिर इस तरह का कोई टाउनशिप वगैरह प्लान किया गया तो उन सबके लिए अलग अलग व्यवस्थाएं होंगी। अब देखो, अब मेन हमें क्या याद करना है, इसके आर्टिकल्स कौन से और कौन कौन से विषय दिए गए हैं, ठीक है। आर्टिकल्स देख लेते हैं और विषय देख लेते हैं। चलिए पहले इसमें एक प्रावधान और आर्टिकल्स के पहले कि इसकी मुख्य विशेषताएं, उसमें अनिवार्य और स्वैच्छिक कौन कौन सी हैं, कौन सी विशेषताएं, ठीक वही जो सेवेंटी थर्ड में देखा था वही सेवेंटी फोर में भी है। कुछ बातें हम देखेंगे कि अनिवार्य के लिए सेम होंगी, है ना, कुछ बातें स्वैच्छिक के लिए सेम होंगी। अनिवार्य में वो विषय शामिल होंगे जिस जो कि आपको करना ही करना है, ये व्यवस्थाएं, इसके लिए आप बच नहीं सकते। छोटे बड़े और बहुत बड़े शहरी क्षेत्रों में क्रमशः नगर पंचायतें होंगी, नगर परिषद होगी, नगर निगम होगी, ठीक है। तो यहाँ पर जो छोटे शहर थे जो कि गांव नहीं है, वहां पर ग्राम panchayat नहीं, वहां पर अब नगर panchayat है। थोड़े से और बड़े हो गए तो वहां nagar palika मिल जाएगी, फिर नगर निगम मिल जाएंगे आपको, ठीक है। जो बड़े शहर है वहां पर नगर निगम, और ये जो गठन है वो अनिवार्य रूप से है। एस सी एस टी की बात करेंगे तो शहरी स्थानीय निकायों में सीटों का आरक्षण मोटे तौर पर आबादी के अकॉर्डिंगली किया जाएगा, सेम वही प्रावधान है जो पहले था। एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित, ये वही प्रावधान है जो हम पहले पढ़ चुके।
पंचायती राज निकायों में चुनाव कर, चुनाव कराने के लिए राज्य निर्वाचन आयोग है, ठीक है, और वित्तीय मामलों से निपटने के लिए वित्त आयोग है। शहरी स्थानीय स्वशासी निकायों का कार्यकाल पांच वर्ष का होगा और विघटन अगर हो गया तो विद इन सिक्स मंथ। इंपॉर्टेंट जो प्रोविजन थे वो दोनों में अनिवार्य है। अब देखो स्वैच्छिक की बात करेंगे। इन निकायों में संघ और राज्य विधानमंडल के सदस्यों को वही मतदान वाली बात हो गई। पिछड़े वर्गों के लिए आरक्षण, याद रखना कि एससी एसटी को आरक्षण देना और महिलाओं के लिए आरक्षण देना अनिवार्य है, लेकिन जब हम ओबीसी की बात करेंगे तो ये यहाँ पर मैंडेटरी नहीं है। ओबीसी मान लीजिए कहीं पर है ही नहीं पिछड़ा वर्ग, या फिर कोई और ऐसा वहां पे फाइनली डिक्लेरेशन नहीं है, कोई अधिसूचना ऐसी नहीं आई, तब आप कैसे करोगे? तो राज्य अगर चाहे तो ओबीसी के लिए चीजों को स्वैच्छिक रूप से आरक्षण दे और ना दे। टोल शुल्क की बात हो गई, स्वायत्त स्वायत्तता की बात हो गई, ठीक है, तो ये सारी बातें, तो ये दो प्रावधान हो गए। इसके अलावा देखो इसकी संवैधानिकता की अगर हम बात करें, शहरी स्थानीय निकायों के कुछ पॉइंट्स हम देख लेते हैं। शहरी स्थानीय निकायों की स्थापना लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के उद्देश्य से, ठीक वही बात जो कि पंचायतों के लिए पड़ी। भारत में आठ प्रकार के, चलो ये तो हो गया, छोड़ दो। 1992 में शहरी स्थानीय सरकार से संबंधित 74 अमेंडमेंट नरसिम्हा राव सरकार 1 जून 1993 से प्रभावी हुआ, वो ठीक है हमने देख लिया। भाग 9 ए जोड़ा, अनुच्छेद 243 पी से जेड जी जोड़ा गया, ठीक है, और यहाँ पर बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई और नगर पालिकाओं से संबंधित 18 विषय हैं, ठीक है, 18 जो विषय है वह इसमें जोड़े गए। चलिए आइए अब हम देखते हैं आर्टिकल्स, आर्टिकल्स देख लें फिर हम अनुसूची देख लेंगे, ठीक है, कौन कौन से विषय हैं। 243 पी से लेकर जेड जी क्या कहता है। अब सबसे पहले 243 था या फिर पी में परिभाषा है, सबसे पहले परिभाषा जो 243 में परिभाषा पहले थी, 243 पी में परिभाषा थी, ए से आपकी ग्राम सभा शुरू हो गई थी। ए से लेकर हमने देखा, ठीक है, ए से लेकर ओ तक पंचायतों की बात की गई। आगे ओ से थोड़ा सा आगे आ जाओ और आगे के अल्फाबेट्स यहां से पकड़ लो, पी से शुरू हो गया आपका नगर पालिकाएं, नगर निगम, ठीक है। सो पी में परिभाषाएं दी गई। फिर नगर पालिकाओं का गठन क्यू में कहा गया, ये दोनों सेम ही है, चलो इसको काट देती हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर नगर पालिकाओं के गठन की बात क्यू में की गई, आर में नगर पालिकाओं की संरचना है, एस में वार्ड समितियों का गठन है, 243 टी में स्थानों का आरक्षण है, यू में नगर पालिकाओं की अवधि है, वी में सदस्यों के लिए योग्यता की बात की गई, 243 डब्ल्यू में nagar palika की शक्तियां, प्राधिकार, उत्तरदायित्व। अब देखो इसमें 243 जो ये बा है या डब्ल्यू है, इसमें नगर पालिकाओं को शक्ति प्राधिकार कौन देगा? राज्य विधानमंडल, है ना। 243 एक्स में कहा गया है कि कर और वित्त की बात, वाई में वित्त आयोग की बात, लेखाओं की बात जेड में की गई है, कुछ कुछ आपको समझ में आ रहा है कि ठीक क्रम वही है, बस चीजें बदल गई है। जो हमने पंचायतों में टैक्स की बात की, उसके बाद चुनाव की बात की, उसके बाद वही वही कुछ क्रम इसमें भी बन रहा है, तो आप ठीक वैसे ही याद करो जैसे उसमें बताया। संघ के राज्य क्षेत्रों में कैसे लागू होगा, जेड बी में कहा गया, जेड सी में कहा गया। देखो अब इसके बाद जब जेड हो गया तो फिर से ए बी सी ना करके जेड जेड लिखा हुआ है, जेड के आगे ही ए बी सी डी कर दिया। तो जेड ए में नगर पालिकाओं का निर्वाचन, जेड बी में संघ क्षेत्रों की बात, जेड सी में इस भाग का कुछ क्षेत्रों में लागू ना होना, है ना। और फिर जेड डी में कहा गया जिला योजना के लिए समिति। अब देखो हमने क्या देखा था, यूपीएससी ने क्या क्वेश्चन पूछा कि 73 जो अमेंडमेंट है उसमें जिला योजना समिति की बात की, अरे उसमें नहीं की गई, 74 में की गई, क्योंकि 74 में 243 पी से लेके जो ZG जो, जोड़ा गया था उसमें जिला योजना के लिए समिति की बात की गई, तो वो 73 का ऑप्शन नहीं है, 74 का ऑप्शन है, समझे। लिख दूं यहाँ पे स्टार बना दूं, देखो तो डायरेक्ट आपसे आर्टिकल नहीं पूछा, आपसे इनडायरेक्ट आर्टिकल पूछ लिया ना, है ना, बस ये नहीं लिखा हुआ था, बाकी तो लिखा था। जेड ई में महानगर के लिए समिति की बात की गई, जेड एफ में विद्यमान विधियों पर पालिकाओं का बना रहना, और लास्ट जो है निर्वाचन के मामलों में न्यायालय का हस्तक्षेप का वर्णन। तो ओ में भी यही बात की गई थी और जेड जी में भी यही बात की गई। एक और तरीका हो सकता है जैसे कि आपको याद करने का कि आपने आर्टिकल 243 ओ और आपने आर्टिकल 243 जेड जी, इंपॉर्टेंट है भाई, इसलिए करना ही पड़ेगा। तो ओ और जेड जी में सेम ही बात तो कही गई है कि चाहे पंचायतें हो या नगर पालिकाएं हो, उसमें न्यायालय का हस्तक्षेप नहीं होगा। बस ओ में ग्राम पंचायतों के लिए कहा गया, जेड जी में। इस तरीके से याद कर लो, किसी ट्रिक की जरूरत नहीं है, किसी ट्रिक की जरूरत नहीं है, बस चार पांच बार पढ़ लो, इनफ है। चलो बारहवीं अनुसूची के कुछ विषय देख लेते हैं, है ना। तो इसमें बच्चों अट्ठारह विषय शामिल है, टोटल अट्ठारह विषय। उनतीस विषय कह दूं तो पंचायतों के हो जाएंगे, है ना, वो आपकी ग्यारहवीं अनुसूची हो जाएगी। ये बारहवीं अनुसूची की बात कर रहे हैं। नगरीय योजना की बात की गई, भूमि उपयोग के विनियमन, भवनों का निर्माण, आर्थिक सामाजिक विकास योजना, सड़क पुल बनाना, वही सारे प्रावधान जो कि पंचायतों के हैं। कुछ चीजें चेंज होगी, जैसे कि गांव में कृषि की बात की गई तो यहाँ पे कृषि आपको नहीं मिलेगा, कहीं दिख रहा है कृषि। स्वच्छता, सफाई, कूड़ा करकट, अग्निशमन सेवाएं, नगर वानिकी, वानिकी की बात की गई, ठीक है, पर्यावरण के संरक्षण की बात की गई, जो दुर्बल समाज है, दिव्यांग है, मानसिक रूप से मंद है, उनके हितों के संरक्षक की बात की गई, झुग्गी बस्ती सुधार की बात की गई, नगरीय निर्धनता उन्मूलन की बात की गई, नगरीय सुख सुविधाओं की जैसे कि पार्क है, खेल के मैदान है, पार्क की बात ग्राम पंचायतों में नहीं की गई, शहरों में की गई, है ना, क्योंकि शहर होने का एक पैरामीटर है कि भाई शहर आप उस चीज को कहें, या फिर कुछ कुछ पैरामीटर्स में पार्क भी आता है। सांस्कृतिक शैक्षिक आयामों की वृद्धि, कब्रिस्तान है, इन सभी चीजों की वृद्धि, आ, मतलब इनकी व्यवस्थाएं करना है ना, कांजी हाउस है, जन्म और मृत्यु का पंजीकरण इसमें आएगा, सार्वजनिक सुख सुविधाएं आएगी, बस स्टॉप है या फिर वैधशाला या फिर चर्म शोधन जो शालाएं हैं।
अब एक आता है यूपीएससी का मेंस का क्वेश्चन जो कि 2020 में पूछा गया था। आपका 73 74 कंप्लीट हो चुका है, ठीक तरीके से इसको एक बार एक बार पढ़िएगा बच्चों। यूपीएससी का मेंस 2022, अ, 2020 में जो हुआ था उसमें एक क्वेश्चन पूछा था, और इसमें केवल पंचायतों की बात या नगर पालिकाओं की बात नहीं की थी, इसमें होलसोल बात की गई थी स्थानीय संस्थाओं की शक्ति। अब क्वेश्चन को जरा पढ़ो कि भारत में स्थानीय जो संस्थाएं हैं उनकी शक्ति का निर्वाह, उनके कार्य कार्यकर्ता निधियों के प्रारंभिक चरण से, थोड़ा सा इंग्लिश का हिंदी में ट्रांसलेशन है ना, यूपीएससी यही तो करता है, तभी तो हम समझ नहीं पाते कभी कभी, थोड़ा सा इंग्लिश देख लिया करो। दैट्स वाई मैं आपसे कहती हूँ कि थोड़ा सा इंग्लिश पढ़ा करो बच्चों, बच नहीं सकते उससे। इंग्लिश पढ़ना सीखोगे तो आपके लिए थोड़ा सा थोड़ा बहुत द हिंदू आसान हो जाएगा, जो मटेरियल इंग्लिश में अवेलेबल है ठीक तरीके से अवेलेबल, आप उसको अच्छे से पढ़ पाओगे, है ना। थोड़ा सा बचा मत करो चीजों से, जब पता है कि भाई ना तो आपको सीसेट से बच पाना है। तो स्थानीय संस्थाओं की शक्ति, निर्वाह, कार्य कार्यकर्ता और निधियों प्रारंभिक चरण के कार्यात्मक से के समकालीन चरण में स्थानांतरित हो गया है। हाल ही के दिनों में स्थानीय संस्थाओं की कार्यक्षमता के संदर्भ में उनके सामने जो चुनौती आ रही है उन पर प्रकाश डालें। तो देखो बच्चों, आपको ये बताना है कि जो स्थानीय स्तर पर जो चुनौतियां वास्तव में है, जैसे कि वित्त संबंधी चुनौतियां, अधिकार संबंधी चुनौतियां, उनके पास वित्त को लेकर जो टैक्स को लगाने की शक्ति वह नहीं है, ठीक है। तो भागीदारी की भी तो बात की गई, लेकिन राज्य का हस्तक्षेप ज्यादा है, नौकरशाही का हस्तक्षेप ज्यादा है, ये सारी चीजें आपको इसमें लिखनी है आखिर, है ना। तो यही सारी बातें तो यूपीएससी के मेंस में क्वेश्चन पूछा गया था। तो आज की क्लास हमारी यही खत्म होती है। तो यहाँ पर मैंने आपको गांधी जी के जो कथन है वह बीच में दो तीन बताए हुए हैं, आपको जब कभी लिखना हो आप इनको जरूर यूज करें कि गांधी जी ने कहा था कि भाई लोकतंत्र जो है केंद्र में बैठकर नहीं होगा, लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण का क्या मतलब है, मूल उद्देश्य क्या है, ये भी हमने देख लिया, ठीक है। 17 में क्वेश्चन पूछा गया था जो हमने पढ़ा है जस्ट, panchayati raj संस्थाओं में 73 74, पंचायती और nagar palika यानी स्थानीय सुशासन में क्या क्या मेन मुद्दे हैं ये हमने देख लिया। क्लियर? क्या है ग्रामीण स्थानीय सुशासन, विकास और समितियां, विकास में हमने देखा कौन कौन सी समिति ने कौन सी सिफारिश की, इंपॉर्टेंट सारे प्रोविजंस देखे। इसके अलावा हमने बलवंत राय मेहता समिति की बात की, पृष्ठभूमि देखी, महत्व और विशेषताओं में हमने जाना कि किस तरीके से ग्राम सभा, त्रिस्तरीय सीटों का आरक्षण, अध्यक्ष, राज्य निर्वाचन आयोग, संघीय क्षेत्रीय सारी बातें की गई। पेसा एक्ट की हमने बात की, ठीक है। पेसा के अलावा हमने देखा आ, कि सदस्य को लेकर कैसा क्वेश्चन आया हुआ था, ग्यारहवीं अनुसूची में कौन से विषय हैं, कुछ इंपॉर्टेंट विशेषताएं जो कि कुछ विशेषताएं अनिवार्य है, कुछ स्वैच्छिक है। ठीक ऐसी ही विशेषताएं हमने 74 अमेंडमेंट में भी देखी। तो 74 3 में बेसिकली हमने बहुत कुछ ऐसा पढ़ लिया जो कि ऑटोमेटिकली 74 में आ गया, ठीक है। इसके अलावा पंचायती राज दिवस ये हमने करंट अफेयर से कनेक्ट करके देख लिया। आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक हमने चीजों को कवर कर लिया कि भाई 43 क्या कहेगा, 43 के बाद आपको याद कैसे करना है, तो वो भी सारे कुछ जो है सारी चीजें हम समझ गए। इसके अलावा हमने महत्व देखा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर पर चर्चा की, साथ साथ हम कनेक्ट करते गए चीज़ों को। तो आपको ये जो पीडीएफ जब अवेलेबल हो जाएगी तब पढ़ लेना है। पीडीएफ पीडीएफ और कमेंट्स में मत किया करो, जेन्युइन कमेंट्स किया करो। और मान लो कोई बात समझ में नहीं आई या कुछ ऐसा था, मान लो किसी टीचर ने पढ़ाने से छोड़ दिया, आप लिख दो उसमें कि भाई ये वाला जो पॉइंट है ये छूट गया था, ये लो। तो ये कुछ ऐसी बातें हो सकती हैं बच्चों की, कमेंट केवल कमेंट करने के लिए नाइस क्लास, इस तरीके के कमेंट से कुछ किसी का भला नहीं हो रहा। ठीक है, अगर आपको समझ में आया नहीं आया, आपके जो भी टॉपिक्स है, जो भी बातें, आपके कोई सजेशन है जो कि जेन्युइन है, डेफिनेटली बच्चों आप कमेंट्स में कीजिए, है ना। क्योंकि ऑनलाइन में क्या होता है कि एक यही तरीका है कि जिसके माध्यम से हमें ये पता चलता है कि आपको चीजें समझ में आ रही हैं, नहीं आ रही हैं, आपने अपने मन से क्या सोचा वीडियो देख के हमें नहीं पता। तो इसके लिए थोड़ा ज़रूरी हो जाता है कि अगर आपको कोई फैक्ट, कोई पॉइंट समझ में नहीं आया तो आप उसको लिख दें कि मैम ये नहीं समझ में आया। तो नेक्स्ट जब भी क्लास होगी, आप अगर क्लासेस को कंटिन्यूटी के साथ देखेंगे, कहीं ना कहीं मैंने उस फैक्ट को ज़रूर कवर किया होता है। ठीक है, ये चीज़ बुनियाद बैच के अंदर भी की थी। अच्छा, बुनियाद बैच भी अब आपको वन शॉट में मिल रहे हैं, वो सारी चीज़ें भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो जो एनसीईआरटीज है आप बार बार उसका रिवीजन करो, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस वहाँ से आते हैं बच्चों। ठीक है, तो वन शॉट में जो आ रहा है एनसीईआरटी उन सबको पढ़ लो। शहरी स्थानीय निकाय क्या है, 74 की कुछ विशेषताएं हमने देख ली। इसके अलावा हमने आर्टिकल 243 पी से जेड जी को याद किया, बारहवीं अनुसूची के कौन कौन से विषय हैं हमने उसको देखा, और हमने 2020 में मेंस में आया हुआ एक क्वेश्चन भी देखा। और इस तरीके से आपका लोकल सेल्फ government जो है वह खत्म हो गया। आई होप आप करंट अफेयर से जो भी चीजें आ रही हैं उसको अपना इससे कोरिलेट कर दो, चीजों को याद कर लो। एक अपना सात आठ पेज का, दस पेज का जो भी आपका मैटर बन रहा है उसको एक बार बना लो। करंट अफेयर की कुछ चीजें बेसिकली ऐड होगी ना, स्टैटिक तो वही रहेगा ना, कहाँ आर्टिकल्स चेंज हुए जा रहे हैं। आर्टिकल जब चेंज होगा तो करंट अफेयर में तो पढ़ ही लोगे उसको। तो सटीक रूप से कभी कोई भी टॉपिक याद करो उसको प्रॉपर वही खत्म कर दो कि अब आगे जरूरत पड़े तो केवल रिविजन की पड़े। और जितनी बार आप मल्टीपल्स उसको रिवाइज करोगे उतना आपका टाइम कम होता जाता है कि एक बार आपने पढ़ा, आज आपने panchayati raj पढ़ा, आपको दो घंटा लग गया, वो भी तब जब खुद से नहीं पढ़ा है ना, कोई टीचर पहले से शायद उस पर आठ दस घंटे की मेहनत करके आया हुआ था, उसने सारी चीजें आपको दो घंटे में दे दी। बट अब आपको चीजों को याद करना वो आपकी ड्यूटी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। सो, मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट Video में बच्चों, पढ़ते रहिए, है ना, रिवीजन करते रहिए, और जो सारी वीडियोस हैं सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, सारी वीडियोस को देखिए, स्पीड में भी आप देख सकते हैं, बस आप बशर्ते उसके चीज़ों को जो है वह समझते जाएं। चलिए अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में। Thank you, thank you so much.